हेलो स्टूरंट वेलकम बैक वन्स अगेंड उम्मिद करता हूं यहां पर सब लोग ठीक हो गए यहां पर अपना इकोनोमिक्स का रिविजन्स लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं आज से चैप्टर नम्मो वन ओलरी एसपी स्टार्ट हो चुका है बच्चे लोग ऊसी स्टार्ट हो चुका है तो प्लीज बच्चे लोग रिविजन्स लेक्चर देखिए जिन बच्चों को अपने फ्रेंड सर्कल में किसी को रिविजन्स लेक्चर चाहिए तो कुछ ज्यादा कुछ नहीं करना है आपको आपको खाली ओ लिंक है ना बच्चे लोग जो लिंक देख रहे ह लिंक में शेर कर दीजा आप के लिए इतना तो कर सकते हो अगर इंसर आपके लिए इतना एफट्स कर रहे तो आप उतना नहीं करो के मरे लिए तो लाइक करिए और शेर करिए सब्सक्राइब करिए चैनल को और लेट स्टार्ट ज्यादा निबाटना है अपने को यहापे यहां पर आ जाते है chapter number one introduction to the corporate finance देखो यहां पर full videos तो मैं आपर तुम्हें को बोला कि पूरा detail में तो नहीं समदा सकता हूँ उसके लिए आपको देखना है detail video तो playlist में जाके मेरा economics की playlist बनी हो आपको detail में videos मिले के तो जाके कर सकते हो देख सकते हो यह purely revision lecture है तो यहां पर आपको पड़ा उपर उपर से फटा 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 फट इंपर्टन question डिसकस करके मैं निकल जाओगा 30-40 minutes के अंदर ही और पूरा chapter हो हुआ तो देखो नाम में लिखा है introduction to micro economics and macro economics तो मेरे हिसाब से इसमें इंपर्टन question में मैंने जो दिया था different between ही दिया था कि what are the basic difference between micro economics and macro economics जो आपके syllabus के अंदर दिया है जो मेरे लिए most favorable questions होता है हर बार क्यूंकि वह अगर पढ़ लो के तो कहा ना का पूरा chapters का brief up हो जाएगा आपको थोड़ा जलग हो जाएगी कि पूरा chapter कहना का चाहता है मेरे हिसाब से तो micro economics and macro economics आपको खुद को मालूम यह last में discuss हते है different between थोड़ा उपर उपर से पहले revise कर ले तो chapters के अंदर है क्या material अंदर पहले तो आपको खुद को मालूम इंट्रोड़क्शन के अंदर micro economics क्या है micro का मतलब ही होता है small ठीक है और macro का मतलब होता है large तो यहाँ पर meaning में दिखेगा that micro is derived from the Greek word is nothing but micros which means small और macro also come from the Greek word nothing but large objective में ध्यान रखना बच्चों लोग एक एक मां के लिए आ सकता है आगे बढ़ेगे page number 2 पर जहाँ पर इन लोग ने explain किया है meaning of micro economics अभी इस देखो micro economics is nothing but small होता है जो यहाँ पर जो भी study करेगा वो individual unit को study करेगा human behavior को individual human को क्या करेगा study करेगा जो भी study करेगा एक एक यूनिट को एक human being को क्या करेगा study करेगा is nothing but micro economics अगर मैं बात करूँ macro economics में जहाँ पर individual के जगा word आ जाएगा aggregate आ सकता है यह तो total क्या करेगा study करेगा is nothing but macro economics जो study of behavior pattern होगा जो study करने का वो लाज लेवल पर होगा किसके अंदर macro economics के अंदर तो micro economics क्या है यहाँ पर लिखा है कि भाई study the economic actions and behavior of the individual unit individual unit को क्या करेगा study करेगा यहाँ पर definitions दिए आपको जिसका भी definition अच्छा लग रहा है यूज कर सकते हो उसका ठीक है आगे बढ़ेगे जहाँ पर इधर scope दी है यास मेरे इसाबस का scope भी आने के chances है scope मतलब पूरे macro economics का एक जो funda है पर macro economics एक चुल में क्या क्या scope है उसके अंदर पढ़ाई करने मतलब पढ़ाई का बोलो एक study materials के एंगल से में बात करूँ तो कौन से कौन सा cover होता है portions किसके अंदर micro economics से अंदर तो यहाँ पर इन लोग ने बूला है कि theory of product pricing nothing but demand analysis and supply analysis तो पूरा chapters दिया है आपको आपको खुद को मालूम है कि जहाँ पर index number तक जो chapter number 5 तक वो पूरा किसके अंदर cover होता है micro economic वाला part है उसके बाद index number के बाद 6 chapter के बाद छोड़के जो 7 chapter से national income dollar हो पूरा concept किसका है macro economics से है new syllabus के अंदर उन लोग ने प्रॉपर डिवाइड किया था micro ने macro economics यहाँ पर भी ऐसा प्रॉपर डिवाइड नहीं किया इन लोग ने बड़ हाँ उपर आले chapters जो पास दिख रहे हैं आपको micro के बाद की remaining नीचे के कौन से macro economics से है बाद में अलेगा कि उसके अंदर factor pricing discuss होता है factor pricing nothing but कि आज मुझे कोई भी product बनाना है तो उसके अंदर कौन से कौन से चीज़े में जो directly और indirectly लगती है तो इस nothing but मेरा factor pricing मतलब आज कोई product का मुझे price decide करना है तो इसमें मुझे सब चीज़े देख नहीं पड़ेगे खाली में material नहीं देख होगा इसको बनाने के लिए labor भी लगेगा तो उसका wages कितना होगा इसको बनाने के लिए factory ली है वो फेक्ट का rent cover होगा तो नहीं बड़ मुझे पूर आप क्या करना है consider करके factor of pricing क्या करना है डिसाइड करना है individual unit का में आपर बात करो ध्यान से सुना में जो चीज़े हैं यहां पर बोलाओ प्रोडक्शन करना है अभी बात करो consumption की अफकोस जो production बनने के बाद जो consume करता है human being तो consumption में भी उसका maximum मुटिलाइशन होना चीज़े है वेस्टेज कम देखो efficient का मतलब होता है जहां पर वेस्टेज कम उसका मतलब होता है efficiency efficiency अगर production में रही तो बहुत अच्छी बात है efficiency consumption अगरी तो भी बहुत अच्छी बात है और overall efficiency मतलब आपको दोनों को सोचके क्या करना है कोई भी material आप बना रहे हो तो overall efficiency होना ज़रूर ही है production में और consumption के अंदर ठीके तो यह हो जाएगा आपका theory of economic welfare आज जाते features के अंदर features of micro economics की बात करूँ तो पहला हो जाएगा study of individual unit अपने definite meaning में देखा कि यह जो micro economic के ऊख study करता है किसको study करता है एक individual को क्या करेगा study करेगा एक individual unit को क्या करेगा study करेगा तो first features हो जाएगा study of individual unit second यह price theory है क्योंकि यह जो भी मैं तो बहुत बहुत बोला भी कि भाई factor pricing तो यह जो भी unit calculate करता है individual unit को क्या करता है calculate करता है जो consumption की बात करूँ तो individual unit को इतना consume होगा वो सब चीज़का discuss करेग Micro economies deal with the determination of the price of the goods and services as well as the factor of production जो मेरे तुमको जेश्ट बोला Next is partial equilibrium Sir इसको partial equilibrium क्यों बोला है Partial equilibrium इसलिए बोला है कि मेरे तुमको जेश्ट बोला कि यह जो study करता है वो एक-एक individual को study करता है Economy as a whole को study नहीं करता है इसलिए इसको बोला है partial equilibrium Equilibration is the balance between two factor micro economic analysis deal with the partial equilibrium which analysis the equilibrium position of the individual economy unit That is individual consumption कितना होगा Individual form कितना production मना रही है Individual industry कितना product मना रही है मतब जो भी calculation करेगा है यहापे individual के base पे करेगा Next हो जाएगा based on certain assumptions आप हो खुद को मालूम है अपने economy I hope you know का पूरा हो गया रहेगा portion तो ही revision weight lectures देखना बच्चे लोग Otherwise क्या sir बोल ले क्या बोल रहे है पका रहे है sir यार ऐसा फिलोगा तो please बच्चे लोग अगर detail में पहले वीडियोस देखें उसके बाद यह सब चीज़ा आपको easy नहीं समझ में आएगा तो यहां पर बात कर रहा हूं कि दैसे कि कि पूरा अपने दिमांड पड़ा सबढ़ा पर डिमांड दो लौओ औस चेंड पर रहा है इसलिए based on certain assumptions and one of the features of the microeconomics next हो जाएगा slicing method जैसे कि वो बोला कि यहाँ पर जो calculations होता है behavior study होता है जो individual based पर होता है इसलिए इसको slicing method follow up किया है इसलिए इसका one of the features हो सकता है कि इसका microeconomics का next use of marginalism principle जैसे कि अपने DMU में देखा था कि अगर extra unit buy करते हो तो क्या होता है तो यह सब चीज़े ओलेडी law of DMU में अग्री वीजन में भी discuss करेंगे और डीटेले वीडियो में तो ओलेडी discuss कर दिया है analysis of the market structure, microeconomic structure को market economy structure को क्या करता है study करता है कि बाई क्या कैसे चल रहा है हो एक चोटे चोटे पंधेस तंसे त्म्हों को बहा बोलाउंक हो तो यह चोटे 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 रही एक इंडिविजलों को क्या करता है study करता है lot limited scope of course अगर individual को study करूगे कुकि यह economy वहसे whole course study नहीं कर रहा है इसको कोई लेना देना नहीं माइक्रोएकोनोमिक्स को कि बाइन कम्पनी के रिक्सटरे कंट्री के इंदर कितना पॉपुलेशन चे नहीं का नहीं यह सब डिसकर नहीं करता है यह सब स्कोप के अंदर नहीं आता है इसलिए स्कोप क्या बोला है लिमिटेट स्कोप मतलब उसको कोई लेना देना नहीं, इंफलेशन से, इंफलेशन से, बैलेंस और पेमेंट से, पोवर्टी लाइन, अनेपलोमेंट, पोपुलेशन से, इससे कोई लेना देना नहीं है, तो यह जो एकर फिचर्स अप माइक्र एकरोमी, उसके इंपोर्डंस क्या है, let's see, प्राइस डिटर्मिनेशन, अफ्कोर्स यहाँ पर दूसरा पॉइंट ही पड़ा था, कि यह जो थियरी डिसकस करता हो, प्राइस के लेवल पे, तो पहला पॉइंट बन जाएगा, इसका प्राइस डिटर्मिनेशन, फ्री von exchange rate क्या होगा, individual quantity का, ये सब decision की जरुए, individual ही बात करो, मैं हभी भी बहए इसके agreement प्राइस क्या होगा, छो प्राइस, नमटे decisions लेने हैं तो तो micro economy is one of the important factor for the micro economy business decision के अंदर नेक्स होज़ेगा useful to the government, government को अगर policy बना नहीं है अगर individual unit पर कोई policy बना नहीं है तो micro economy बहुत ज़्यदा helpful करता है किसको government को अलसो basis of welfare economy जो अपने देखा उपर जो efficiency in production, efficiency in consumption and overall efficiency next आजाएगा macro economics से बात करो, macro economics से मतलब ही होता है यहाँ पर जो study होगा, वो overall as a country का क्या होगा, study होगा मतलब overall country के साथ साथ मलब जो भी discussion होगा यहाँ पर total discussion होगा, aggregate study होगा मतलब human behavior की बात करो, तो aggregate होगी यहाँ पर populations is one of the example बात हो गया income की बात करो, तो यहाँ पर individual income ने, national income क्या होगी is one of the second example बोल सकते हो, आप national income तो दिजार था नतिक बट, scope of the macro economics तो यहाँ पर आ जाते है scope of macro economics के अंदर, यहाँ पर जो chart ढिक रहे हैं यहाँ यह रहा scope of macro economics अगर मैं बात करो होगी income and employment, तो one of the first based example है उसके अंदर भी दो options दिया है, theory of consumption functions and theory of investment function and उसका combination theory of business cycle, कि आप क्या कमा रहे हो, कितना consume कर रहे हो, कितना invest कर रहे हो, यह बहुत हरा factor इंडिविजल लेवल पर तो पढ़ता है, अपर overall country पर भी क्या होता है, होता है, आज देख रहे हो कि आज इंडिया इतना grow कर रहे है, क्यो grow कर रहे है, no doubt, इंडिया grow कर रहे है, in term of business and all, startups and all, completely agree, but individual भी आज grow कर रहा है, in form of में बात करो, कि आज after covid, सब समझ गया है, कि भाई, पैसा बचाना पड़ेगा, otherwise कभी भी ऐसी ताइप की मुसीबत, इन future में कभी भी आ सकती है, तो nowadays अपन देख रहे हैं कि आज stock market में सब क्या कर रहे ह पहले में बात करो, 15-10 साल पहले की बात करो, 15 साल पहले की बात करो, यह movie आने से पहले ही बात करता हो, जो आपन रिदेखा था, scam 1992 वाला, उससे पहले की बात करो, इतना कि इसको aware नहीं था stock market को, hardly में देखने जागो, तो 10% से भी कम, क्यान से सुन में क्या बोल ला हूँ, 10% से भी कम लोग stock market में invest करते थे, बर नावडेव वो ratio क्या हो गया है, change हो गया है, जो आज देखने जागो, तो almost 20-30% of the population क्या कर रहा है, अपने इंडिया में क्या कर रहा है, stock market के अंदर invest कर रहा है, तो ultimately वो stock market के अंदर individual invest कर रहे है, पर overall उसके क्या हो रहा है, country का growth हो र रहा है, तो यह सब छोटे-छोटे decisions, छोटे-छोटे, मैं बोलता ना कि एक बड़ा सा आपना को मुकाम आशिल करना है, तो जैसे के for example, समुंदर की बात करो, तो समुंदर एक छोटे-छोटे-बुंच से भशा जाता है, yes, तो यह इसकी ऐसे हो कि growth भी suddenly, ऐसे suddenly नहीं हो जा ऐसे करके theory कि उसको explain किया गया है, किसके अंदर scope of macroeconomics है, मतलब यहाँ पर bottom line यह है कि भाई, यहाँ पर जो discussion होगा, overall as a country का क्या होगा, discussion होगा, next आजएगा उसके features of macroeconomics के अंदर, study of aggregate, aggregate का मतलब होता है total, next income theory, microeconomics के देखा था, जो study theory करता है, वो pricing theory होता है, बड़ इ यह सब चीज़ेदे को मैं तुम लोगो compare करते होते हैं, क्योंकि आप क्या कर सकते हो, आप different video में भी leak सकते हैं, next होगा general equilibrium price, वहाँ पर आपने देखा था, partial equilibrium price था, यहाँ पर general equilibrium price है, मतलब जो भी लोग tools use करेगे, overall as a country के लिए use करेगे, जो भी behavior में deal होगी, वो large level पे होग behavior को क्या किया जाएगा, analysis किया जाएगा, next है interdependence, यहाँ पर उधर independent बोल सकते हैं, क्योंकि आप वहाँ पर individual unit पर क्या होता है, behavior study होता है, बड़ यहाँ पर तो कहाना का, एक factor दूसरे factor पर क्या, dependent, जैसे कि मैं तुम लोगों को भी जैस बोला, कि अगर आप पैसा बचा हो growth होगा country का, उसके बदले में return मिलेगा, वह return अपने अपने ultimately क्या होगा, transfer होगा in the form of dividend, तो मतलब देखरो cycle पूरी कैसी ही है, तो यही हो गया, macroeconomist में क्या होता है, generally एक factor, दूसरे factor पर क्या होता है, interdependence होता है, वहाँ पर आपने देखा था slicing method था, यहाँ पर lumping method, मतलब overall method पर क्या होता है, slicing method मतलब एक individual को study करना है, पर lumping method में overalls क्या होता है, study होता है country का, next growth model, of course expansion and business oriented बात करूँ, तो यहाँ पर जो भी बात होगी, वो proper growth model और development model पर क्या होगी, बात होगी, general price level हो गया, और policy oriented, तो आहिसे करके certain features है, किसके macroeconomics है, तो बच्चों लोग अभी बोला हो, यहाँ पर आपको लग रहा है, कि सर भगा रहा है, यहाँ पर purely revisions lecture है, तुम लोगों को brief up करा रहा हो, कि क्या क्या चीज़ है अपने पढ़ी थी, अगर आपको detail में videos देखना है, तो जाके देखो, कौन रोक रहा है आपको, मिंदाज जाके, अगर free में lectures है, घित बात करें, नेक्स्ट आजेगा, importance of macroeconomics के अंदर बात कर तो functioning of an economy, यहाँ पर जो overall discussion की बात कर रहा था, economy as a whole, बात कर रहा था, यहाँ पर economic fluctuation, में तो मुझे से बोला, कि जो भी fluctuation की बात हो, कि माइक्रो में नहीं होती हो, मैक्रो में होती है, अपने जैस अब ही माइक्रो सब्सक्राइब, यहाँ पर there is no limit, yes, national income, microeconomics में individual income पर calculation होता है, but यहाँ पर national income पर calculations होगा, next आजेगा, economic development, performance of the economy, जो भी discussion होगा, national income क्या है, उसके बेस पर, उसके बेस पर performance decide होगी, by country में, growth हो रहा है कि company उपर जारी कि country, sorry, company निए, country उपर जारी कि country निचे जारी है, study of the macroeconomic variables, or level of employment, तो यह दिजारता नतिक बड़ एक certain important factors है, importance है, किसके लिए, macroeconomics के लिए, यहाँ पर last में आजाते हैं, yes, most available question for me, जो मैंने तुम लोको important question में भी दिया था, macroeconomics है, importance, difference between, क्योंकि different between पढ़ लोगे, तो मेरे इसाब थोड़ा बहुत overview हो जाएगा, कि पूरा chapter chapter क्या कहिता है, और मेरे इसाबर chapter का नामी है, introduction is microeconomics and macroeconomics, तो उसका difference आने के chances maximum हो जाते है, तो जैसे कि मैंनिंग देखते हैं, microeconomics study the behavior of the individual unit of an economy, बट यहाँ पर overall, aggregate, total, क्या करता है, study करता है, economy को, yes, आगया जाएगे, tools की बात करू, individual demand हो गया, individual supply हो गया, these are the tools, जिसके base पर क्या होता है, calculations होता है, behavior, यहाँ पर आ जाएगया, aggregate demand, aggregate supply is a tool for calculating the macroeconomics, scope की बात करो, तो scope अपने उपर ही देखा था, जहाँ पर अपने demand, supply, analysis, factor of pricing, अपने देखा था, economic welfare, मतलब, production हो गया, consumption हो गया, overall efficiency, बट यहाँ पर आपने देखा था, national income, national unemployment हो गया, general price level हो गया, employment money is a nothing but scope for the macroeconomics, बात करो, importance की importance भी अपने पड़े उपर, उसमें certain importance किया था, price determination था, model building business decision भी अंदर help पर था, government decision को help करता है, यहाँ पर देखा हो गया, economic fluctuation, study of the national income, economic development, and extra is the importance of the macroeconomics, theory की बात करो, तो these are the price and these are the income, theory, objective, इसमें प्लीज हाइलेट करके रखना, आने के chances लग है मुझे, और last is example, individual income, individual output, national income and national output, अब चाहो तो methods की बात करो, method भी आप लिख सकते हो, यहाँ पर जो method यूज होती है, slicing method हाथा, यहाँ पर lumping method था, partial equilibrium, general equilibrium, तो यह दो तीन, दो तीन, पॉइंट भी आप क्या कर सकते हो, अपने हीजाप से add कर सकते हो, यहाँ पर chapter number one का revisions य इतना ही है, आपको लिए exercise भी में अलरी दे दिया है, अगर चाहिए तो वापस से तुम लोग को exam time में करा दूगा, बट हाँ, यहाँ पर chapter number one conclude होता है, chapter number two, next session में चालो करेगे, utility analysis, so law of DMU रहेगा उसके अंदर तो please बच्चों लोग present रहना जरूर, और कुछ भी आपको special request है तो please comment section में डाल दीजे, till time please रहने के लिए update रहे है, thank you so much, hello student, welcome back, उमीद करता हूँ यहाँ पर सब लोग ठीक होगे, यहाँ पर अपना revisions लेक्चर जो चल रहा था, वो continue करेगे, और yes, जिन्होंने चैनल को subscribe नहीं किया, तो first of all, please बच्चे लोग चैनल को subscribe कर लीजे, like क कर लीजे और share कर दीजे, आपने सभी friend circle के अंदर, जो भी revision lectures देखना चाहता है, और not only revisions, आपको over a period of time में तुम्हों को जैसे commitment किया है, कि जैसे revision खतम हो जाएगा, आपना paper solving स्टार्ट कर देगे, january के बार, तो please बच्चे लोग update रहे है, क्योंकि बहुत interesting concepts अभी आने व आपके चले जाएगे मालूम नहीं किरेगा, अधरवाज सब्सक्राब किया रहेगा, तो notification आएगा, इरेंसर लाइव है, कि या तो फिर इरेंसर का वीडियो है, तो इसलिए request है, सब्सक्राइब कर लीजिए, yes, already first chapters मैंने discuss कर लिया, revision session में, जिन बच्चों नहीं देखा, त general term में मैं बात करू, normal term में, कि utility मतलब वो चीज को, जो चीज से मुझे satisfaction मिल रहा है, consume करने के बाद, उसको मैं क्या बोलूगा, utility बोलूगा, simple चीज है, utility का मतलब होता है, जो चीज में consume कर रहा हो, और इससे मुझे satisfaction मिल रहा है, उसको मैं क्या बोलूगा, utility बोलूगा, उससे मुझे maximum satisfaction मिले और वो चीज में buy करने के लिए क्या हूँ एक मुझे होनी चाहिए कि मैं buy कर सकतू वो goods को उसको में क्या करूगा utility बोलुगा तो या पर देको लिखा है कि in practice every individual tries to satisfy his want with available resources. It is true that all the human want cannot be satisfied full at a specific type. Utility analysis explain the consumer behavior in relation to the maximization of the satisfaction की by कोई भी consumer कोई goods को consume कर रहा है और उसको वो चीज से क्या मिल रहा है satisfaction मिल रहा है उसको utility बोलेगे अभी utility की बात करूँ तो यहां पर बहुत सारे features आ जाते है utilities के लिए में बहले ले बोला importants में मैंने इसको question को नहीं डाला है बट गुगली बोल डालना है तो डाल भी सकते है इसा कोई कंपन सरी नहीं कि already important question दे दिया है बच्चे लो जिन बच्चोंने important questions नहीं देखे तो जाके वो important question 2024 के लिए मैंने उल्लेडी वीडियो बना के रखा है वो भी जाके यहां कर सक के अंदर कि भाई consequence features से जो मैंने important question में I don't think जो दिया है पर अग्जामिनर को पेपर जो set कर रहा है उसको गुगली बोल डालना है easy paper तो डालना है तो यह वाला question आने की chances है अभी बात करो कि features of utility के अंदर पहला है relative concept कि हाँ भाई वो place to place और time to time क्या करता है utility जैसे कि for example यहा अगर मैं वह summer में पेनू as compared में बात करू winter में yes अगर मैं summer में पेनू तो मुझे उतना satisfaction नहीं मिलेगा बाई गर्मी है और woolen cloth पेनू तो और गर्मी होगी मुझे satisfaction मिलेगा मुझे satisfaction तभी मिलेगा कभी मिलेगा जबी winter में थंडी होगी तभी मैं अगर woolen cloth पेनूगा तो मु पर मुझे सबसे ज़्यादा सटिस्फेक्शन कहा पर मिलेगा कश्मी जाओ को उधर मिलेगा क्योंकि वहाँ पे ठंडी ज्यादा होगे वहाँ पर मुझे वुलन को पर क्या मिलेगा यूटिलिटी उसकी जाधा होगी क्योंकि as compared to जो आपन जू बीच पे या तो बीच पे जो रहती होती हो as compared to वहाँ पे जो रहती है ठीक है तो यह दो एक्जम्बल सेट किया पर मैंने एक ही एक्जम्बल को दो अलग-अलग वे में बता है मतलब time to time और place to place यस चल आगे बतागे सर आगे है subjective concept of course यह subjective concept है कि वो utility ज़रूर ही नहीं कि एक time के लिए same हो सबका utility अलग-अलग हो सकता है मतलब सबकी likes, dislike, want, habits हो गए तो यह सब depend करता है human to human behavior तो इसलिए हो जाएगा subjective concept है next हो जाएगा ethically neutral concept the concept of utility has no ethically consideration it is no morally colorless concept क्योंकि यह इसा इसलिए बोला गया है कि भाई suppose कि for example यहाप एक knife का example दिया था तुम लोग को जिसी इधर भी दिया है कि knife अगर आप fruit cutting कर रहे हो तो आपको maximum satisfaction मिलेगा आपको सब्सक्राइब हो जागा बड़ वही नाइफ अगर किसी मडर के लिए मडर के लिए अगर यूज करता है वो तो उसको भी satisfaction मिलता है यस और नो उसको भी जो क्योंकि उसका भी intention क्या था मडर करना है उसका भी करना या उसको मिलर करन है बड़ फ्रूट करना इस वेराज usefulness indicate a value in use of the commodity for example milk has a both utility भी है useful भी है कैसे सर देखो भी आप लिखाया milk has a both utility as well as usefulness to the consumer while liquor has a utility only to the addicted but has a no usefulness मतलब कोई commodity है से है कि utility भी है मतलब satisfy भी कर सकते है human word को और उसको use भी कर सकते है one of the example milk हो गया सेकेंड लोग ने एक्जमपल यह लिकर का नतिंग बट चार बजगे है बाटी अभी बाकी है नतिंग बट धारू की बात की है लिकर की कि जहां पर वो जो एडिक्टेड है जो बंदर होच पीता उसके लिए क्या है utility है बट यूस्फूल है नहीं है यह नेक्स रहेगा utility different from the pleasures a commodity may possess a utility but it may not give the any pleasure to the customer customer for example injection आप एक इंजेक्शन एक्जम दिल दिया है कि जहां पर आपको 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 बुकार आ रहा है तो डॉक्टर आपको इंजेक्शन दे रहा है तो आपको utility मिलेगा मतलम आपसे उसे रहात मिल जाएगे बट आपको मजा प्लेजर फिलोगा वाव मजा आ रहा है और दो तिन ठोप अपन डॉक्टर को इसा बोलते है नहीं बोलते है इसलिए बोला utility different from pleasure yes utility different from the satisfaction once again कि या पर देखो क्या लिखा है utility is the cause of the consumption satisfaction is the end result of the consumption of course देखो मैं तो अभी जस्ट क्या बोला कि utility क्या है कि आप कोई भी goods खा रहे हो उससे अगर आपको satisfaction मिलना है मतलब आपकी utility satisfy हो तो utility is the first step satisfaction is the end step इसलिए या आपके क्लियर लिखा है utility is the cause of consumption satisfaction is the end result of the consumption next measurement of utility is is hypothetical मतलब सरी ये से क्यों बोला गया अरे भाई आप utility को calculated कर सकते हो आप पानी बूरी खा रहे हो आपको मजा आ रहा है क्योंको आपको पानी बूरी अच्छी लगती है बड़ा आप खाली बोल सकते हो मजा आ रहा है आप बोलते है को अगर आप measurement कर रहो तो इसा hypothetical measurement होगा actual measurement होगा नहीं क्योंकि आप किसी भी want को satisfied का measurement नहीं दे सकते हैं इसलिए बोला कि measurement of utility is a hypothetical concept next आ जाएगा यहाँ पे जैज़े कि for example utility is a multi-purpose कि आप एक चीज़ से 10 चीज़े यूटिलाइस कर सकते हो for example electricity is one of the example electricity आप इस आप देखो में बोर चला रहा हूँ camera चला रहा हूँ lights चला रहा हूँ पंका चला रहा हूँ एसी चला रहा हूँ मतलब एक ही चीज़े electricity उसका multiple-purpose views है और utility is depend on the intensity of the want of course देखेगा कि human का want क्या है तो यह intensity दिखाता है कि बाद यह को करना क्या है yes तो is a utility depends on the intensity of the want next या पर देखो for example यह hungry person find a more utility in a food than the person who is a not hungry ठीक है अगर suppose for example आपने अभी just dinner किया है आपके सामने और dinner आपने बहुत अच्छे तरह किया है पूरा पेड़ भर के किया है अगर आपका pizza कितना भी अच्छा होगा तो भी आपको इतना utility नहीं मिलेगा उससे as compared to जो हंगरी रहेगा बंदा उसके लिए तो कुछ भी चीज रहेग of the demand है कि भाई मुझी यह चीज चाहिए और आगे बढ़ेगे अभी तो यह हो गया nothing but features of utility लेटी आगे बढ़ेगे सर आगे कि तरह के यहाँ पर आजाएगे अभी आजाएगे tax of utility यहाँ पर पहला है form of utility मतलब एक यहाँ पर आपको डिखी रहा है कि एक लकडे से आप form मतल तो वूर से आप चैर भी बना सकते हों डूर भी बना सकते हों टेबल्स भी बना सकते हों इसादी पर फॉर्म utility नेस्ट आजाएगा अपना place utility जैसे कि तुम लोग को एक place utility का मैंने concept ही समझाया था कौनसा वाला वो वूलन वाला क्योंकि utility is a pile-eye features of utility is a relative concept place to place and time to tap तो यहाँ दे आप एक place का दिया है जैसे कि इदर इजा इधर यह इखेंपल दिया एक फर इसापल वूलन प्लोड एक ओल प्लेस तैन अट वार्म प्लेस नतिंग बड मेने मुंबाए और कश्मिर का एक्जांपल देदिया तुम लोको नेक्स सर्विस यूर अफोर्स सर्विस अवर् पर्टिक्लर प्रोड़िक इसी को ओले सा नॉलेज उतिलिटी नाइस तिंग बढ़ अब बात करों मुबाइल इस आपका वन अफ दे लेटेस एक्जाम्पल हो जाकता है तो यहां से आपको नॉलेज बिल जा है इस नॉलेज यूटिलिटी जैसे कि यहां पर दिख रहा है कि आप इसके हाँ में क्या है तो इस एक्जाम्पल नेक्स है पजेशन यूटिलिटी मतलब कि आपने अगा कोई गूर्स लिया है और आप उसके बतले पर कुछ पे कर रहे हो और आपको क्या मिले है वो प्रोपर्टी मिल जारी नतिक बड़ आपको पोजेशन मिल रहा है पर कुछ लेते हो घर लेते हो फर एक्जामबल घर ओफिस लेते हो आपको चाभी मिलती है आफटर पेमें अफ तो शर्टन अमाउंट और डिपोसिट और रहे तो क्या हो जाएगा पुछेशन यूटिलिटी मतलब एक ओनर्शिप क्या हो रहा है ट्रांसफर हो रहा है फ्र सबस्क्राइन वीटिलिटी का कॉंजा है समँर और विल्टर वाला यह होजाएक्ड टाइम इटो यह हो calam मतलब होता है marginal का मतलब होता है मार्जिनल का मतलब होता है extra कि आप extra unit को consume करने के बाद आप जो consume कर रहे हो वो उसमें तरी utility मिल रहा है उसको क्या बोलेगा थिसक्स पानि पुरी खाने के सहर सुभव सुभव सपोज के 25 पुरी खाने के बाद आपका पेट भर घिया आप साटिश्वा हो गे पूरी तरह 26 यूड़ी चला यहाँ पे सöyleते लोगम ने marginal हां न कॉठ है questionि ओता है कि दर संभष में लिए सब्सक्राइब रिखना है' मतब है रिजी का स्टाइबल प्लित विडिशन करते जाऊगा ना देखो कि यहां फर यूरीटी लेवल बढ़ते जाएगा, टोटल यूटिल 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 बट यहां पर मैं margin utility की बात करूँ बाद 26 पानी पूरी से ही में क्या होगा नीचे नीचे जाओगा क्योंकि वो मैं extra unit क्या कर रहा हूं तो इस starting से ही क्या होगा है हो जाएगा उसका 0 पर आ जाएगा उसके बाद negative में चला जाएगा कौन marginal utility तो इसका मस्त कव भी दिया है एक्जाम के point of view से अगर आएगा तो लिख सकते हो बहुत easy curve है और आना भी चाहिए अगर यह ज़रूर ही नहीं कि DME पूछे है law of DME यह chapter में से यह भी पूछ सकते है comparison बहुता थो basic differenti, total utility and marginal utility please explain the diagram in form of तो आपको पूछ सकते है कोई यहां पे guarantee नहीं है कि बाइब जो important question जैसे कि for example 10 पे चालू हो था total utility पहले तो आज जाएगा आपका यहां पर total utility marginal utility y-axis और x-axis पे आज जाएगा आपका units of commodity दोनों चालू हो रहा है 10 से जैसे कि diagram में अपने देखा 10 से चालू हो रहा है total utility देखरो उपर जा रहा है उपर जा रहा है उपर जा रहा है उपर जा रहा है 30 में वो क्या हो जाएगा 30 में वो क्या जाएगा stable हो गया था बाद में देखरो 28 पे वो क्या हो रहा है downfall होने लग रहा है मतलब decrease होने लगा पर marginal utility बात करो तो तो अफकोस हो तो downfall में यह downfall में downfall बाद में 0 पे आ जाएगा वो 0 बाद में क्या हो जाएगा negative में चला जाएगा minus 2 समाज में आ रहा तो जादर नदिंग बड diagram of the total utility and marginal utility और जो यह 0 और यह 0 के साथ जो compare कर रहा है न यह line उसको बोलते point of sight t point of sight t बोलेगे nothing but point of satisfaction भी बोल सकते हो चाहाँ पर आपका satisfaction level आ गया है yes चला तो यहाँ पर लोग ने जो diagram डोग किया है इसने लोग ने प्रॉपर प्रॉपर यह जो curve है उसको explain किया है 6 point के अंदर मेरे हिसाब से अगर total utility और marginal utility पर कुछ भी difference आ रहा है या तो कुछ भी questions आ रहा है तो यह 6 point with diagram और which tables अगर draw कर क्या है तो बहुत अच्छे तरह लगेगा examiner को और examiner समझेगा कि आपका जो भी concept है वो क्या है clear है आपको पहले total utility marginal utility के बार में समझाना है जो आपने उपर देखा उसके बाद यह diagram और बाद में छे point के काउ को क्या करना है explain करना है six point के ठीक है जो मैंने तुम्हों को बोला ना वहीं चीज़ है यहां पर लोग में लिखी है कि भाई total utility utility highest level होगा तभी marginal utility क्या होगा 0 होगा highest level 30 तभी marginal utility क्या होगा 0 होगा जभी total utility नीचे चले जाएगी तब तब तत्थ marginal utility क्या हो जाएगी नेगेटिव में चले जाएगी समझ में आ रहा है तो यह सब चीज़े ही लोग ने क्या एक्प्रेंट किया है जैसे कि आफ्टर रिचिंग पॉइंट ऑफ साइटी नतिंग बड़ रेशनल कंजुमर शुल्ट स्टॉप हीस कंजम्शन सीज त्या मैक्जिमम लिमिट ऑफ सा अगे बड़े के लौग बहुत इंपोर्टन कंसेप्ट आपके एक्जाम के लिए मेने इंपोर्टन क्वेसिंग अंदर भी डाला नतिंग बड़ आपका लौ है आपको माइक्रोगों में तीनी लौ एक्प्रेंट के लिए लौ बार में दिता हूँ अगर आ गया तो डायरे जो भी देखो क्या लिखा है तोड़ा बहुत अब्जेक्ट इस भी आ सकते इसके अंदर से तो लिखो पढ़ता हूँ यहां पर तीस लौ वास फर्स देखो लौ लिखने का तरीका होता है पहले आपको जैसे दिख रहा है ना वैसे ही लौ लिखना है पहले उसको स्टेटम अब डायग्राम के फॉर्म में क्या करना है ड्रॉ करना है आप चाहो तो पहले भी ड्रॉ कर सकते कोई प्रब्लम नहीं उसके बाद एक्सेप्शन लिखो अगर क्वेशन पे पूछ रहे तो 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 इसलिए नाम ही लिखा है अजम्शन यह तो यह अजम्शन है प्रेक्टि चलो तो यहाँ पर देखो जैसे कि इस लोग वस फर्ष्ट प्रपोस्ट बाइड़ प्रोफेशन गोशन बट वस डिसकस इन डीटेल बाइड़ प्रोफेशन आलफर्ड मार्शल इन इस बूक प्रिंसिपल ओफ एकोनोमिक्स पॉब्लिश इन नाइटीन यह वाला तो क्या एडिशन बेनिफिट एडिशन बेनिफिट वीच परसन डिराइफ रॉम दन गीवन इंक्रीजिग इन इस स्टॉक ऑफ थिंग डिमिनेशिंग विद एवरी इंक्रीजिग इन स्टॉक देट ही अलेड़ी हैस मतला वह उसके बाद कर रहा है कि 25 पानी पूरी खाने क बाद उसको satisfaction मिल गया था उसके बाद जो 26 भी पानी पूरी खान रहा है उसके पाद इवन दो उसके commodity रहेगी तो भी उसको उतना satisfaction नहीं मिलेगा तो वही statement of law बोलता हो statement of law आपको रट्टा मार के जाना है उसमें अधा कुछ भी एक भी error addition, deletion नहीं होना चाहिए चाहिसा ह आप चाहो तो 25 बार 30 बार वो law of statement को लिखो यह थोड़ा law of statement थोड़ा हाड है हाड तो नहीं है समझो के तो बहुत easy है पकि demand और supply के तो बहुत easy दिया है yes assumption की बात करो तो of course पहला है rational है consumer is assumed to be a rational it means that his behavior is normal and he is try to maximize his satisfaction every human का कभी भी human एक एक ही mood में नहीं हो सकता है मतलब एक ही behavior उसका behavior pattern नहीं हो सकता तो इससे बोला कि एक ही behavior है ऐसा थोड़ी हो सकता this is the assumption next is cardinal measurement अरे अपने अभी जहाशूपर features में पढ़ा था कि measurement of the utility is a hypothetical यह बोला है cardinal measurement possible possible नहीं है देखो the law assume that utility can be cardinal or numerically measure by numbers माप ही नहीं सकते utility को आपको कितना satisfaction है कैसे माप सकते हो समझ मैं यह क्या assumption है तो यह हो जाएगा assumption के अंदर homogeneity मतलब सभी utility का मतलब सभी commodity का या तो service का color shape सब same होगा homogeneity का मतलब होता है same heterogeneity का मतलब होता है but it's practically not possible सब commodity का structure अलग हो सकता है shape अलग हो सकता है color अलग हो सकता है तो यह हो जाएगा assumption हो जाएगा continuity अरे यह भी पागल है कोई भी consumer एक goods continuous consume करेगा नहीं करेगा ना every commodity का अपना-पना shape है वो बड़ा भी हो सकता है अभी हमें fridge के साथ यह compare करूं तो fridge बड़ा है यह small है समझ में आ रहा है कि नहीं तो every commodity का अपना-पना shape है और big small तो होने वाला है तो जादा assumption यह बोलता है कि एक ही size होगे ऐसा possible कैसे है बाबा कैसे है next consistency all the related factors like the income tax habits choice like dislike of the consumer should remain a constant desire not possible bro मतलब कोई human की income की बात करो preference की बात करो like dislike habits same हो सकती है नहीं हो सकती अगर आपको कितना भी पीजा अच्छा क्यों ना लग रहा हो सर अभी पानीपुरे से आप पीजा पर आए अब आगे मत बढ़ो तांडाव मचा देगे नहीं कि अगर सब्सक्राइब ले रहा हूं कि अगर सब्सक्राइब पीजा की बात करो तो इतना भी अच्छा पीजा की नहीं पसंदो आप अगर सब्सक्राइब पंदरा दिन अगर सब्सक्राइब यह उसकते हैं तो जिजा जाता नथिंग बट अजम शंद यह हो जाएगा सर्टन अजंशन आफ दम किसके सब्सक्राइब यह जाएगा और नेगेटिव में चला जाएगा जो यहाँ पे ट्रॉफ के फॉर्म में दिया है ठीक है चला आगे बड़े के अभी इसके सर्टन एक्सप्लेनेशन के कउक के सर्टन अजम्शन से सरी एक्सेप्शन से कि यह जो डिमीनिशिंग वाला कंसेप्ट है डिमीनिशिंग का मदब होता है कि एक भी एक्स्टन यूनिट बाय करोगे इसके मार्जिनल में तो आपका वांट डिक्रीज होता जाएगा सट्रिफेक्शन लेवल डिक्रीज होता जाएगा बड़ इसके एक्सेप्शन है सर्टन मतलब यह लो इस पर एपलीकेबल नहीं होगा सर्कुन्से एक्सामपल दिखाओ देखो यहाप लिखा है एक्सेप्शन दिटो लॉफ डियम्यू फॉलेंगा अधे एक्सेप्शन दिटो लॉफ डियम्यू मार्जिनल यूटिटी पहला है होबी अभी बात कर रहा हो होबी इसके अभी होबी सटन सबसकि फर एइस दाबल होबी से वेरी क्रिकेट खेलने की तो मैं क्रिकेट कितना आप द खेलूगा मैं उससे बोहर नियुक्त है क्योंकि वह मेरी क्या होबी देट आप उसके फर इसकोप्स कोई क्या एक्सांबल यहां पर कोई कल करने का मेरी होबी से अब इसको मैं जितना ज़्यादा कले करूगा उपना ज्यादा सथी क्सर्शन मिलेगा अभी अपने क् खेलेगा चितना ज्यादा तो कॉइन कलेक्ट करेगा क्योंकि आपकी वह होबी से आपको मजा आ रहा है मतलब वांट इंक्रीज होते जाएगा मतलब लॉफ डीम्यू इस पर एप्लिकेबल होगा नहीं इन सर्टन अबीज लाएक कालेक्शन ऑफ वेडियेशन स्टैंप कॉइ रेर पेंटिंग मूजिक रीडिंग एटेक्स रा दो लॉफ दस नोट होल्ट्रू बिकॉज एवरी एडिशन इंक्रीजिंग इन स्टॉक गीवन प्लेजर समझ में आ रहा है कि नहीं चितना ज्यादा आप उसको एडिशन करते जाओगा आपको स्टॉक के अंदर उतना पाइसा बचाएगा ना उसको सटीस्फेक्शन लेवल जादा मिलेगा या इन दे केस ऑफ दे माइजर एवरी एडिशन रूपी एक सिंगल रूपया भी गीवन हीम ओर एड मोर सैटीस्फेक्शन अफोर्स कंजूस के लिए कितना यादा पाइसा बचाएगा उसके लिए उ पिता नहीं हुए याप है तो अगर सबसकी दारू की आदत है तो जितना दारू वो पिएगा उतना उसको क्या मिलनेगा सैटीस्फेक्शन मिलते जाएगा मतलब लॉफ डियम्या पर एप्लिकेबल होगा नहीं थीज अब्सव इन केस ऑफ दे डॉंकर्ण या टैटर लेव पॉज़ पॉज़क्शन घंट इन के रचेशन पर पावर द्युक्शन बाने के बाद अजूम कर यह पावर मेरे पास कि वह पावर है मेरे पास कि वह पहले नगर से वकता बाद में फर एक्वर रग्सेंपल इसे हाई पोजिशन पाय है टो यह जितना इमक्राल जो गोटर कणता है वक्राइं तो यहां पर यहां पर। पैसा बूरी आदत है, जितना पैसा कमा उतना कमी लगता है, तो ये वन ओफ दे बेस्ट एक्जामपल, आज की जनरेशन के अंदर, कि जितना भी आप पैसा कमा होगा, आपके लिए वो कमी है, तो लौफ डियम्यू अप्लिकेबल होगा नहीं, क्योंकि लौफ डियम्यू सिं पैसा कमा उतना मेरे लिए कम है, देखो पैसा कितना है, तो भी उसको कम लग रहा है, तो सबका अपना-पना एक स्टांडर ओफ लिविंग होता है, उसके इसाफ से वो सेट करता है, तो जितना ज्यादा पैसा-पैसे की बात करो याँ पर, कि जितना पैसा आप कमा होगा, आपको लिए वो satisfaction और देते जाएगा आपको, यस, तो यह हो जाएगा certain exception to the law of DMU, अगर exam में question आ रहा है, कि please explain the law of DMU with assumption, तो आपको exception नहीं लिखने है, exam में question आ रहा है, कि please explain the DMU with exception, तो assumption भी लिखने है, exception भी लिखने है, please explain the law of DMU, उनली इतना लिखना है, तो पूरा लिखन है, समझ में आ रहा है, ठीक है, तो ध्यान से सुनना, अगर नहीं समझ में वापस से पीछे जाके सुनना, मैंने question क्या आपको आपको answer लिखने है, बाद में certain criticism हुआ है, यह law के उपर, मैं क्रिटिजास किया है कि भाई, यह law यह, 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 argument बोल सकते हो, short term म में वह को बोलना है, कोन से ground पे हुआ है, unrealistic assumption, of course, कितने सारा, unrealistic assumption है, कि भाई, constant, single, want, possible नहीं है भाई, तो यह, यह, अन्रियालिक assumption पे, argument हुआ था, पाद में, cardinal measurement, अपने पड़ा था, कि मेने तुम लोगों बोला कि measurement is not possible, अब मापी नहीं सात्त, कितना satisfaction मिला है, तो इस प करना है, छोड़े जोड़े पार्ट पो पॉसिबल नहीं है, इस पर argument हुआ था, constant marginality of money, तो यह भी क्या है, एक argument का point हा, single want, यह भी एक argument का point हा, इसलिए यह सब point पे क्या होते है, argument हुए थे, नतिवां, criticize किया था, यह लोग को, yes, चाला, significant of law की बात करू, तो usefulness to the consumer, यह था एक्जाम है, important है, बड़ हाँ, देख लेना, useful to the government, क्या क्या useful to the government है, कोई भी policy बना नहीं, progressive policy बना नहीं, तो यह utility काम में आता है, वो सब एंगल को data analysis करने के बाद, government क्या का था, policy बार का निकलती है, basis of the paradox of value, यह धान लगना, इस लोगने, बहुत बार, इसको, इसको, एक इक short note के form में पूछा, paradox of value, मतब कोई भी ऐसा चीज आप exchange कर सकते हो, किसके सामने, आप, कोई चीज आईसी है, कि जो आपको free में मिल रही है, उसकी utility है, उसको free में मिल रही है, उसको free में मिल रही है, उसको कोई value नहीं है, बड़ सटन चीज आईसी है, कि कुछ इतना useful नह और sunshine है, जो अपने को nature से मिल रही है, उसकी utility है, पर उसका action में value है, कुछ नहीं, अपन को भगवान की तरह से, sunshine free में मिल रहा है, water free में मिल रहा है, यह, पर अगर मैं बात करूँ कि certain goods की जाईसे कि for example, gold हो गया, diamond हो गया, उसकी action value क्या है, high है, तो यह paradox of value का concept है, तो please इसक नहीं है, यहाँ पर और कुछ खास है नहीं, इसके chapter के अंदर, तो यहाँ पर chapter conclude हो जाता है, तो उमिद करता हूँ कि आपको समझ में आये रहेगा, revisions, lectures, अगर आपको को specific concept पर कुछ doubt हो, तो बिंदास comment section में डाल देगे, सर मुझी यह concept पर doubt है, आपके next session में जब भी मैं आपको तब ही वो discuss करेगे अपन, ठीक है, चलो, तो next chapters के लिए जली मिलेगे, revision के लिए, तिली टाइम प्लीज चनल के लिए अपडेट रहेगे है, thank you so much, hello students, welcome back, उमीद करता हूँ यहाँ आपे सब लोग ठीक होगे, यहाँ आपे अपना revision session चालू था, already chapters number 1, chapters number 2, utility लाला discuss किया था, last session में, आज chapters number 3, discuss करेगे, देको ओलेट, revision session में continue चालू कर दिया है, SP का, OC और economics, almost अब के दो-दो-दो chapters complete हो चुके है, तो जिन बच्चों को revision session चीह, अपने friend circle में दो, प्लीज बच्चे लोग उनको link क्या कर दीज, अपने friend circle में, शेर कर दीजिए, और उनको बो commitment किया है, तुम लोग के साथ, paper solving, important question, different between, ये सब चीज़े discuss करेगे, मतलब रोज का एक-दो-एक-दो वीडियो आपको दिखेगा मेरे चैनल पे, तो प्लीज बच्चे लोग subscribe कर लीजे चैनल को, ठीक है, let's start 3A part, nothing but demand analysis, ये वाला पूयोरा आपको 3 और 3B, दो पार्ट में क बाद में आगे certain other demands के concepts पड़ेगे, पर आज जो chapters होगा 3A, पूरा demand law of demand इसके अंदर है, वो भी discuss करेगे, variation in demand क्या होता है, expansion of demand क्या होता है, change in demand के अंदर increasing, decreasing है, सब चीज़े फटा-फट क्या अगरेगे, discuss करेगे, one second में बोलो, ये purely revision sessions है, तो यहाँ पे आपको detail में नही वीडियोस देखना है, तो मेरी playlist जाके देखी है, आपको एक-एक लाइन में ने कहिए, explain किया है, ठीक है, चलो, let's start the chapters 3A, demand analysis, अभी what you mean by demand, demand is nothing but आज कोई चीज में मम्मी से मांग रहो, for example, आप कोई भी चीज अपने पेरेंट से आप कुछ मांग रहे हो, nothing but हो demand है, चैनल अगर मैं बात करू, it's a demand, but अगर मैं economics की बात करू, sir, economics में थोड़ा demand को elaborate किया है, मतलब थोड़ा expand किया है, कि demand मतलब क्या होता है, economics ही अंदरा कर मुझे demand को define करना है, define करना है मतलब, definitions अगर मुझे देना है, तो उन लोग ने क्या बोला है, कि demand is equal to आपकी मर्जी होनी ची आपका desire होना चीए, second, आप में ability होनी चीए, वो पैसा पे करने की जो goods आप मांग रहे हो, third, most important thing जो होनी चीए, willingness, मतलब आपको वो goods चीए, for example, मुझे iPhone चीए, sir, मेर को iPhone चीए, तो मेरी वो desire है, वो मेरी desire है, उसके बात मेरे पास ability भी है, कि मैं iPhone खरिच सकता है, उतना bank balance यह मेरे पास, but third, चीज़ नहीं है, क्या है, willingness अगर नहीं है, तो उसको demand count नहीं करो, मतलब मैं buy करना चाता हूँ, but मैं कंजूस हूँ थोड़ा, तो मुझे buy नहीं करना, क्यों मैं 1,00,000 रुपे का iPhone भी करो, मतलब मेरे पास desire है, ability भी है, account पे पैसा भी पढ़ा है, but अगा suppose कि for example, वो buy नहीं करना है, तो उसको मैं demand बोलूगा नहीं, समझ मैं है, तो demand का, एक simple fund economics में explain कि है, कि demand हम लोग तभी मानेगे, जबी आपकी desire होगी, second, चीज़, ability होगी, और third, willingness to purchase, आप में वो उसकता होगी, कि मुझे वो purchase करना है, demand का simple definition, अगर देन दे जाओ, तो बहुत simple definition के, नॉर्मल tendency होती है, कोई भी customer की, कि demand कभी बढ़ेगी और कभी कम होगी, वो depend करेंगे, directly, directly price के factor पे, अगर suppose कि for example, मेरा price बढ़ ला है, तो demand कम हो जाएगी, price कम हुआ, demand बढ़ जाएगी, मतलब जो, यह देख रहे हो, आप dance नहीं कर रहा हो, यह क्या में कर रहा हो, there is an inverse relationship between demand and price, देखो यह पे लिखा है, the demand for anything at a given price, it is an amount of it which will be brought per unit of a time at a price, thus following are the two features of the demand, demand is a relative concept and demand is essentially expressed with the reference to the time and price, price, समझ में आ रहा है, तो यहाँ पे जो पूरा जो relative concept इसले बोला है, कि यो direct relate करता है, अपने price से, not only price, there are certain other factors also, बड़ जो major thing decide करता है, demand आज कोई भी goods अपन बाय करते हैं, तो सबसे पहले हो अपन क्या देखते हैं, उसके price देखते हैं, अगर price कम रहेगा, तो अपन बाय करते हैं, वरना अपन बाय नहीं करते हैं, अगर high price पे रहा, तो, ठीक है, चलो, तो यहाँ पर एक individual demand schedule दे, मतलब एक individual customer का, एक diagram ड्रॉ किया है, presentation किया है, यहाँ पर आपको clearly दिख रहा है, कि X axis पे price है, और Y axis पे commodity है, जैसे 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 मेरी commodity क्या हो रही है, increase हो रही है, मतलब there is a inverse relationship, यह क्या है, एक inverse relationship between है, किसके बीच में, price और commodity के बीच में, समझ में आया, तो यह हो जाएगा individual demand count, ऐसे market demand count भी दिया है, मतलब देखो, चो slope यहाँ पर दिखे गए आपको, slope downward दिखेगा है, because there is a indirect relationship between, क्या बोल सकता है, indirect relationship between बोल सकते हो, इसलिए demand का हो, ऐसे क्या है, slope downward दिखेगा आपको, चैसे ऐसे price कम, वैसे वैसे commodity क्या हो रही है, मेरी increase हो रही है, yes, तो यहाँ पर explain किया है, demand का हो, nothing but did he slope downward from left to, from left to right, indicating the inverse relationship between, there is a inverse relationship between price and quantity demanded, yes, और यहाँ पर आजाएगा, same like market demand का हो, इलोब में market का schedule बना है, मतलब यहाँ पर more than one customer हो गया, एक, दो, तीन, A, B और C is a customer, तीने को commodity को में plus कर दू, पर वहाँ पर भी same ही दिखे का slope, आप price और commodity को, total commodity मतलब, total commodity को अगर आप match करने जाओ, तो जहाँ पर price अगर decrease होते जा रहा है, देख रहा है, add, आट से 6, 6, 4, 2, वैसे वैसे commodity क्या हो रही है, increase हो रही है, 30, 45, 60, 75, और 90, तो एक human tendency होते है, as a customer, कि price अगर fall हुआ, तो demand बढ़ेगी, और price अगर high हुआ, तो demand फॉल हो जाएगी, यह, तो यह demand को है, same, उसका भी slope आपको downward ही दिखेगा, because, there is a, यहाँ पर relation, जो है, demand और price का है, तो inverse relationship, और inverse relationship मतलब, indirect, और slope downward, आज आते बाद में आगे, reason, justifying the downward sloping count, तेरा, इसे कोन से reasons है, कि मेरी demand downward तरफ जा रही है, पहला है, अपने last lecture, session में पढ़ा था, chapter number 2 में, utility के अंदर, DMU, DMU में अपन देखा था, law of demand में, उसका कऊगी, slope downward ही था, क्योंकि, वो एक्स् extra unit buy कर रहा था, marginal utility, extra unit buy कर रहा था, of course, उसकी utility कम होने वाली है, satisfaction level down होने वाला है, तो एक one of the factor यह हो सकता है, कि downward slope कब का, like demand का, कि वो additional demand, 26 Panipuri वाला example दिया था, 26 Panipuri वो खा रहा है, demand कर रहा है, but उसको उतना satisfaction नहीं मिला, इसलिए slope downward के तरफ जा रहा था, तो one of the reason यह हो सक हो सकता है, second reason हो सकता है, income effect, of course, कोई परसन की income downfall होते गई, तो भी reason हो सकता है, कि उसका demand कम हो जाएगा, of course, अगर आज कोई परसन पहले है, एक लाग रुब्या कमारा था, आज पच्छान अजर कमारा है, एक लाग कमारा था, अभी पच्छान हजर कमारा है, तो ultimately direct उसकी जहाँ पर पच्छान सजर ज्यादा कमारा था पहले तो उसकी demand उस टाइम पर ज्यादा होगी, पड़ अभी पच्छान सजर कम कमारा था, of course, उसकी demand कम हो जाएगी, तो income effect is direct करता है अपनी demand को, there is a direct relationship between income and demand, जान से सुनो मैंने क्या बोला, price नहीं बोल रहा हो, यहाँ पर, income बोल रहा हो, जान से सुनो, बच्चे लोग गडबर मत करना, there is a direct relationship between income, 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 और तीन मार बोल रहा हो, income, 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 और किसके बीच में, income और demand के बीच में direct relation है, चाहिए इतना जादा income, उतनी जादी demand बढ़ते जाती जाती है अपनी, चाहिए इतना कम income, उतने कम demand हो जाएगी, अपनी, ठीक है, मतलब यही बात हो कि जितना पैसा कमा होगे, उतने शौक बढ़ेगे, समझ मैं है, सीधा फंडा, next, third point, तो यहाँ पे अगर मेरी income fall हुई, तो of course, मेरा demand भी fall होने के chances है, तो one second reason ही हो सकता है, substitutions, effect of course, market में को substitute goods आ गया, कम price में, तो customer आपका goods क्यों buy करेग high price में, वो substitute goods ही buy करेगा, low price में, तो यह भी एक reason हो सकता है, downward slope का, yes, तो यहाँ पे लेका है, in case हो तो substitute goods, when the price of the commodity rise, the customer tends to buy more of its subsidy goods and less of that commodity whose price has increased, next, आगे बढ़ेगे, multi-purpose use, of course, customer वो ही goods का demand high करेगा, जिसका multi-purpose होगा, और कम price में होगा, उसका, समझे है, multi-purpose मतलब एक ही चीज़ से आपका 3-4 काम हो जा रहा है, तो वो ही goods क्या करेगा, customer buy करेगा, तो यह भी एक reason हो सकता है, downfall, downflow, demand का होगा, next, new customer, of course, new customer तभी जूडेगे, जभी price का होगे, मेरे कम होगे, otherwise, नहीं, नहीं, customer जूडेगे, नहीं, तो price कम होगे, तो of course, demand बढ़ेगे, तो यह भी एक reason हो सकता है, अपना downfall, demand का होगा, तो जीजा था nothing but, demand का हो, slope downward क्यों जा रहा है, तो अगर exam में question आया, मैंने important question में नहीं दिया demand का होगा, क्या-क्या reasons है, तो यह must reasons दिये, पाच reasons दिये, perfect bet है, आपका पाच माक के लिए, यह तो चार माक के लिए, ठीक है, आगे बढ़ेगे, there is a types of demand, अपके से लिए बस कहते है, चारपाइट की demand explain के बहुत easy है, once again, इसको मैंने important question दिए बढ़ा, object use में कहा ना का, customer demand कर रहा है, direct consume करने के लिए, is nothing but direct demand, चो customer के want को direct क्या कर रहा है, satisfy कर रहा है, is nothing but direct demand, it is a demand by the customer for goods which satisfy their want directly, अभी सर, indirect demand क्या होता है, indirect demand मतलब वो demand, पहले तो इसका एक objective सुनलो, indirect demand is also called as a derived demand, once again I repeat again, once again repeat कर रहा हू, indirect demand is also known as a derived demand, अभी सर, indirect demand होता क्या है, indirect demand मतलब वो demand जो customer directly नहीं करता है, क्योंकि ये एक semi finished goods है, मतलब अभी तक finished नहीं होआ, semi finished goods है, raw material words सुना रहे हैं, raw material goods है, kernel हे जो raw material goods होता है, वो कौन demand करता है, producer demand करता है, जो goods produce कर रहा है, manufacturer demand करता है, जो biz스, अध्र क्या लिखा है इट रिफर्स टु दर डिमांड फर गूर्स विच आर नीडेट फॉर फॉर्दर प्रोडक्शन प्रोडक्शन के लिए जो मुझे गूर्स ही है उसको बोले कि इंडिरेक्ट डिमांड फर प्रोड्यूसर गूर्स ठीक है यह हो जाएगा इंडिरेक्ट डिमांड नेक्स्ट हो जाएगा आपका complimentary और joint demand मतलब ऐसा कोई demand है जो आपको साथ में ही demand साथ में ही करने पड़ेगी हो जाएगी मतलब अगर आपको goods का buy कर रहे हो तो automatically उसके जरूत आ जाएगी मतलब सबसके for example car car के साथ आपको petrol diesel की demand automatic बढ़ जाएगी अगर car की demand बढ़ रहे है तो indirectly इंडिरेक्ली आपका petrol का diesel का CNG का क्या होगा demand बढ़ेगा ठीक है जो को यह पर लिखा है for example car and fuel next आजएगा composite demand मतलब अब हो demand जो multipurpose use के लिए आता है जैसे कि for example electricity one of the example जहाँ से आप light fan, fridge electricity सब चीज़े मतलब आप क्या कर सकतो यूज़ कर सकतो through electricity मतलब एक चीज़ से आप multipurpose use कर सकते हो इस नदिंग बढ़ वो demand को कौन सा demand बोलूगा composite demand बोलूगा और I think so last day competitive demand yes last day competitive demand मतलब वो demand जो market में competition के फॉर्म में goods अवेलेबल है अगर मैं को normal time में बोलना है तो substitute goods अगर suppose for example coffee का price बढ़ रहा है coffee के सामने अगर price है coffee के सामने अगर tea है तो दिजादा nothing but एक competitive demand है nothing but एक substitute demand भी बोल सकते हो for example tea और coffee और sugar और jaggery तो दिजादा nothing but types of demand I don't think it's a rocket science और it's a hard आप manage कर सकते हो अपने आपसे भी आगे बढ़ते है sir determinant of demand very very important question for me also और मेना I think important question में भी दिया गया है देखो मेने SPOC एकोनोमिक तीनों के important question for your board exam 2024 के लिए already देखे रखा तो please बच्चे लोग जाके revise करिए शरूर करिए skip मत करिए ignore मत करिजे क्योंकि मैना hardly hardly मैंने 20 से 25 questions दिये रहे कि maximum 25 जीतने दिये रहे कि उसके उपर तो नहीं दिये कोई से भी subject में कर लीजिए benefit होगा आपको और बाद में exam देने के बाद आप thank you so much जरूर बोलोगे यह मेरी guarantee है यह मेरा वादा है yes चलो determinant of demand को इसके बेस पे को determinant का मतलब होता है किसके बेस पे मेरी demand नक्की होती है fix होती है उसना दिमांड डिटर्मिनेंट ओफ demand the demand for goods is determined by the following factor consequence इसके मेरे factor है इसके बेस पे demand fix होगी पहला आजाएगा price क्योंकि एक direct एक मतलब जो demand का ultimate जो effect करने वाला पहला factor है जो है price अगर price बढ़ी तो demand कम price कम demand जादा तो price is one of the factor second है मेरी income income पे भी जर्श तुम्होंको explain किया था कि income effect भी हो सकते है income बढ़ेगी तो of course demand बढ़ेगी income कम होगी तो demand कम होगी there is a direct relationship between income and demand income and demand income and demand next price of the substitute goods of course अगर ठीका बढ़ रहा है तो मैं किदर shift हो जाओगा coffee के तरफ shift हो जाओगा because there is a substitute goods अपने बढ़ेगा तो अगर price बढ़ रहा है टीका तो मैं किदर substitute कर दूगा अपने आपको coffee के तरफ कर दूगा next price of the complimentary goods मतलब complimentary मतलब मतलब तुब को जोइस बोला कि joint निमान कि अगर सपोस कि for example uh car की demand बढ़ रही है तो automatically fuel की demand क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी तो तो तरफ दिन अटिक बढ़ price of the complimentary goods भी क्या होता डिसाइड होता है अगर सपोस कि for example price बढ़ा क्राहर का तो of course car की demand कम हो जाएगी तो ultimately car की demand कम हो जाएगी तो उसको direct impact पड़ेगा joint demand nothing but अपने fuel को yes next nature of the product of course यहापे भी अगर जेको क्या लेका है if the commodity is a necessity and it is a use is unavoidable unavoidable then its demand will continue to be a same irrespective of the corresponding price for example medicine to control the blood pressure this market the value going to look at the price of चाएपने के उसका प्राइस कित्रा भी बढ़ब रहे जाए अपने एका बढ़े तो यह जिंदा रहने के लिए और अच्छे रहने के लिए health से तो वह उसका प्राइस बढ़े के से कम वह तो भी मेरी दिमांड तो बढ़ेगी ही उस पे yes size पॉपुलेशन अगर बढ़ रही है तो अफकोस मेरी डिमांड भी बढ़ेगी यास तो यह भी एक रिजन हो सकता है फेक्टर हो सकता है मेरे डिमांड को फिक्स करने के लिए नेक्स एक्सपेक्टेशन अबाउट फ्यूचर प्राइस दिवाली में जलनली होता है मैंटलेट अपनी मम्यों के होती है कि दिवाली के दो महिने पहले ही सब ऑईल शुगर सब बाई करने लगते है क्योंकि उसको मालूम है कि दिवाली में प्राइस में भी 25-30 बढ़ जाए प्राइस रहेगा तो भी क्योंकि उनको मालूम है कि आज भले हाई प्राइस हो तो इससे भी हाई होने वाला है दिवाली के अंदर ठीक है तो यह को जाएका एक्सपेक्टेक्शन अबाउट फ्यूचर प्राइस यह इसके बेस पर भी मिने डिमांड क्या होती होती है अधिन में गोरापन पाओ अब समझ ही गह रहे है कि मैं क्या बोलना चाहता हूं यस तो वो एक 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 इंपेक्टफुल क्या है कि अद्वर्डाइसमेंट है कि जो कॉस्टमर को अट्रक करता है नावडे में सब बोलू के 100% मेंसे 900 अद्वर्डाइसमेंट आती रहे कि उस अगर कि जो में डिमांड क्या होती है नक्की होती उसके बेस पर है टेस्ट हैविट सेंफेशन इस ऑल्सो वन अफ फेक्टर कि जाह पर में डिमांड बढ़े की कम होगी अगर टेस्ट कुछ नए ने प्रोडक ला रहा है तो अफ कॉस्टमर को चेंज चीए अगर आप चें समझ में आ रहा है और जीतना ज्यादर टेक्स कस्टम में डिमांड कम हो रहेगा और अधर फेक्टर की बाद करूब क्लाइमेट कंडिशन, चेंज इन टेक्नोलोजी, गवर्मेट पॉलिसी, कंस्टम्स, एंड ट्रेडिशन्स एट एक्स्टा तो तो दिज्यादा नतिंग बोर्ड एक्जम्ट जो होगा लॉफ डिमांड, अभी ये लॉफ डिमांड बोलता क्या है, सिंपल फंड आ है, पहले तो आलफर मार्शन नहीं दिया, तीनों लॉफ आलफर मार्शन नहीं दिया, उसकी बुक्स के अंदर जो पॉब्लिश किया था प्रिंसिपल आफ एकोनो अलफर मार्शन बोलता है, अधर तिंग रिमेंग एकोल, ऐर दोप्रियस स्पेल को एक्शल आलफर मार्शन नहीं होगेए, अधर दोप्रिच्छ के लोग मेरे साथ क्या में आपने बोला कि अकोडिंग तो दो प्रॉफेशल आर तीन बींग इकोल, हाईर दोप्रिज स्टेटमेंट क्या है मतलब यह लिख के आना है अपने को यहां पे क्लियर फंडा है प्राइज बढ़ी दिमांड कम प्राइज कम दिमांड बढ़ेगे पर तुम लोगों खुद को मालूम है कि एवरी लोग के सर्टन असुम्शन से क्योंकि जो भी लो बना है उन लोग में अ अदर थिंग बींग इक्वार मतलब मान के चलो बाकि सब चीज़े बराबर है दुनिया में खली प्राइज बढ़ी तो यह डिमांड कम होगी अगर प्राइज कम होगी तो दिमांड बढ़ेगी मतलब उन्होंने बाकि सब फैक्टर को इग्नोर मारा जो आपने उपर से में नियचर अफ रॉडक्स सब से में साइज और पॉपलेशन वहेज़ेटीज है कोई फूचर में एक्सपेक्टेक्शन नहीं है प्राइज बढ़ने वाले कम होने वाला है यह तेस्ट है बिट सब से में वाई यह तो बोला है आलफर मांड ने स्टार्टिंग में कि है खाली अगर प्राइज उपर निचे हुआ तो यह क्या है यह लौ है तो नहीं यह अजंशन है अजंशन के बेस पर लौ बनाया है तो देखो यहां पर अजंशन दिखे कि किसके बेस पर अज्यूम करने हम लोग कि यह सब चीज़ें स्तीर होगी पहला है कॉंस्टन लेव अज़ बात करूं है अज़ को यह अज़ बात करूं है युमन बिंग कुछ ना कुछ चेंज ला रहे गवर्मेंट के टेक्सेशन के पॉलिसी के अंदर तो यह सब क्या है अगर यह सब स्थीर रहा तो डिमांड लौ है तो यह मेरे इसाब से अजम्षन है अभी इसके सर्टन एक्सेप्शन दी है कि अगर सबसकी प्राइज रएड जादा यह फंडा बोलता है लौ अवफ डिमांड का फंडा सिंपल डेफिनेशन यह बोलता है बट असार एक्सेप्शन के अंदर क्या है मतलब नहीं होगा मतलब अगर इसकी प्राइस कम भी हुई ना इसकी प्राइस कम भी हुई ना तो भी डिमांड बढ़ेगी नहीं क्या बोले हो सर यास कौन से एक्सेप्शन से देखो अपके आपके सामने देखो पहला यह गिफन पेराडॉक्स बच्चों ध्यान में राखना है दो इनफिर्यर क्वालिटी देखों चीप क्यौलिटी के गुट्स रहेगे तो भी उसका प्राइस कितना भी कम हो जाएगा डिमांड बढ़ेगी नहीं आपको खुद्को मालूम है कि आपका में मैंडने लिग है जितना चीप कौलिटी के गुट्स रहेगा हो उत्त्रा कस्टो कॉलिटी के रहेगे चीफ कॉलिटी के रहेगे तो भी प्राइस गिरेगा पन डिवाड उठेगी नहीं यह आगे बढ़ेगे प्रेस्टीज गूर्स प्रेस्टीज गूर्स मतलब वह गूर्स लग्जरी गूर्स बोल सकते हैं डाइमांड्स हो गया लग बद में कुछ बढ़ेगी वह सर क्या बात है यस लगजरी गूर्स प्रेस्टीज गूर्स से हो यस तो उसके प्राइस बढ़ने साथ साथ डिमांड भी बढ़ेगी मतलब यहां पर लॉप डिमांड एपलिकेबल नहीं होगा इसलिए वन उप सेकेंड एक्सेप्शन डिद लॉप मैंने तुम्हों को जाश एक्जामपल दिया थे अपनी मम्मी का तो उनको मालूम कि दिवाली के एक-दो मैले पहले ही उन लोग शुगर ऑईल बाई कर लेते हैं इवन दो हाई प्राइस में इवन दो हाई प्राइस में तो प्राइस बढ़ रहा है तो भी वो गूर्स का कर में कालिटी होती है अपने का मानना होता है कि जितना प्राइप ब्राइट गुड्स हुतले प्राइज हई आ कि अपनी म excepted toort है तो उस्के शाई इतनी अच्छी क्वालिटी या प्राइज कौर्श आ इग असे ये प्राइज पना आपर चोट से और, सोल जाए देता है। आगे बढ़े सर, आज आएगा अभी, तो यह सब पूरा law of demand, assumptions, introductions, statement of law, बाद में आज आएगा assumption, diagram and उसके certain exceptions, yes, तो please law of demand को रख्टा माले न, law of demand हो गया, यह second law आज अपने डिसकेस केया, पहला law, इसे last वाले parts के अंदर utility वाला concept पढ़े थे अपन, उसमें law of DME अपने ने डिसकेस किया था, yes, चलो, है के बढ़े के, there is a two, another concept and यहाँ पर चप्टर ओवर हो जाएगा, दो concept क्या है, एक है variation in demand, एन एक है change in demand, अभी variation in demand की बाद करूँ, तो variation in demand क्या बोलता है, variation in demand यह बोलता है, कि मेरा price क्या होगा, price क्या होगा, मेरा price बढ़ेगा या तो कम होगा, मैं जहान से सुना होगा, मैं क्या बोलो, मेरा price बढ़ेगा या तो कम होगा, उसके base पे, मेरी अगर demand बढ़ी, कम हुई, तो मैं उसको क्या बोलोगा, variation in demand बोलोगा, अभी price बढ़ी, alone, alone, alone other factor को मैं कोई लेना देना नहीं मैं assume करके चल रहा हूँ कि other factor remain constant है मतलब ये law of demand ही बोल रहा है ये variation of demand ये ही बोलता है कि law of demand क्या मैं बोल रहा हूँ variation of demand बोलता है कि मेरा price अगर alone change हुआ और other factor remain हुआ constant तो ही मैं variation of demand कहिला हुआ देखो when the demand for commodity fall or rise due to, due to, due to, due to, due to yes, due to change in the price alone and other factor remain constant it is called as a variation in demand अभी variation of demand में दो concept आता है expansion in demand and contraction of demand expand मतलब demand बढ़े नहीं तो demand कभी बढ़ेगा sir जबी मेरा price कम होगा देखो ए explain नहीं करो डेरेक्ट यहां पर आ जाता हूँ price अगर मेरा कम हुआ तो demand बढ़ेगी जो normal demand का कभी है अगर suppose कि for example contraction of demand मतलब demand contraction का मतलब बढ़े demand कम होना demand कभी मेरा price बढ़ेगा तो ही demand मेरे कम होगी देखो यहां पर price अगर मेरा P से P2 high हुआ हुआ तो मेरे demand Q से Q2 पे आ जाएगी demand slope ऐसे आपको दिख रहा है of demand तो variation of demand में खाली price ही change हो रहा है मेरा other factor remain constant इस नहीं बढ़ वेरेशन of demand उसके अंदर दो चीज़ें आ जाती ही expansion of demand and contraction of demand expansion of demand तभी कहला है कि जबी मेरे demand बढ़ रही है और contraction of demand तभी कहला है कि जबी मेरे demand कम हो रही है second concept आ जाता है इसके अंदर change in demand change in demand क्या बोलता है change in demand तभी कहला है कि जबी मेरा other factor अभी price remain constant हो जाएगा other factor अगर मेरे change हुए other factor मेरे अगर change हुए और price remain constant is nothing but my change in demand one second repeat statement कर रहा हूं मे change in demand तभी कहला है कि जबी मेरा other factor क्या हो रहा है change हो रहा है और price का रहे रहा है मेरा constant रहे रहा है तब ही में का कहलाएगा change in demand कहलाएगा मतलब suppose कि for example other factor में कितने साले factor आपने पढ़े थे determinant of demand के अंदर income, test, habit, population यह सब factors other factor होते है price के अलावा मतलब पहला जो था price था उसके बाद 8-10 point other count हो जाएगा आपके तो others होते हैं उसके base पर मेरी demand उपर निच्चे हो रही है उसको मैं क्या बोलूगा change in demand बोलूगा अभी उसमें भी दो concept है increasing in demand and decreasing in demand increasing in demand तभी कहला है कि of course increase मतलब demand बढ़नी तो demand कभी बढ़ेगा जब आपकी income बढ़ेगी जब कि आपका test, habits वो change होगा वो positive way में गया तो ही मेरी demand बढ़ेगी न तो यह आ जाएगा आपका change in demand के अंदर यहाँ पे देखो काव दिखा है कि यहाँ पे आप देखे रहो कि price दे यह price दिख रहे हैं आपको, I hope तुम लोग को price दिख रहा है, यह price दो है constant है, क्योंकि अपन क्या पाढ़ रहे है, change in demand बढ़ेगी, price रिमेन मेरा constant है, मेरी demand बढ़ रहे है Q से Q1, it's nothing but my increasing in demand, यह मेरी demand increase हो रही है, क्योंकि मेरी income बढ़ी रहेगी, या तो for example population बढ़ा रहेग समझ में आ रहे हैं कि ने, तो ही मेरा क्या हुआ, continuity demand increase हुआ, अभी उसका ultra decreasing in demand, या तो मेरी income कम हुई रहेगी, या तो population कम हुआ रहेगा, या तो मेरा test habits जो है, वो कम हो गया रहेगा, तो भी मेरी demand क्या हो सकती है, कम हो सकती है, देखरो, demand Q से Q2 पे आ गए, और price तो क्या ह remain constant, क्योंकि ये change in demand पढ़ रहे है अपन, change in demand में price constant होगा, और other factor क्या होगे मेरे, increase, decrease होगे मतलब change होगे, समझ माया रहे है न, भीरू, क्या बोला हूँ, yes, तो these are the nothing but concepts of change in demand, के अंदर increasing in demand and decreasing in demand, तो यहाँ पे chapters क्या होता है, conclude होता है, उम्मीद करतो आपको समझ में आया र any questions और आपका कोई special फर्माईश है, बिन्दास कमें स्क्रिक्शन में डाल दे है, मेरी ये फर्माईश है, आपको जो भी doubt difficulty है, short out किया जाएगा, आपको कोई concept नहीं समझा, तो बिन्दास कमें स्क्रिक्शन में डाल दिये, आपका जो भी concept है, वो short out किया जाएगा, it's my responsibility, next स्क्रिक्शन में अपने elasticity of demand पढ़ेगे, price elasticity, income elasticity, cross elasticity of some price elasticity, जो भी है, उन्हें एक स्क्रिक्शन में डिसक्रिक्स करेंगे, till time please ये लिए अपडेट रही है, thank you so much, hello student, welcome back, उमीद करता हूँ, यहाँ पे सब लोग ठीक होगे, यहाँ पे अपना economics का revision session चल रहा आता, तो उसको ह करते हैं अपन, यहाँ पे अपने chapter number 1, chapter number 2, chapter number 3A, chapter number 3B, आज का करेंगे, revise करेंगे, already SP के अंदर भी 2-3 chapters हो चुका है, एक उसी के अंदर भी 2-3 chapters हो चुका है, मतलब, सिलसिला जो है, revisions का चालू है, तो किसकी रहा देखर हो, अगर अपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब बहुत इंपोर्टन्स होगे, आपके exam के point of view से, board exam 2024 के लिए, तुकि वहाँ पर आपको papers मिलेगा, जैसे मैंने commitment किया है, revision session चल रहा है, मतलब, tricks मिलेगी, और क्या-क्या important questions होगे, ओलड़ी देखे रहा है, बड़ हाँ, जैसे exam नजजी गाएगी, और जाधे-जाधा important questions और मिलेगे, कैसे क्या देखना है, कैसे आपको पढ़ाई करनी है, study करना है, planning क्या होगा, सब मसाला आपको मिलेगा मेरी channel पर, तो please जुड़े रहे है, ऐसे ही, और अगर share नहीं किया है, तो first of all share कर दीजी, और हाँ, अगर telegram पर joint नहीं किया, तो please telegram पर joint कर दिए, इसलिए ब के अंदर बात करू, 3 था, वो लोग ने अभी divide कर दिया, A और B में, तो 3 वाले में, मदब 3 A में बात कर रहा हूँ, उसके अंदर अदर अपनने demand के लेके बहुत discuss किया, law of demand, very very important question for your board exam, determinant of the demand, तो यह सब important question आपने last session के अंदर discuss किया, let's start chapter number 3B, elasticity of demand को नाम में लिखा है, elasticity, अभी elasticity ऐसा word है कि जो आपने बहुत normal word सुना है, ऐसा भी नहीं कि नहीं सुना है, क्योंकि आप normal word में भी, normal personal life में भी यह जो word है, जो generally use करते है, अभी elasticity का मतलब क्या होता है, rubber, yes, आप eraser ही बोल सकते हो, rubber बोल सकते हो, मतलब आप देखते हो कि आप वो elasticity को जितना खीचों के उतना और response करता है, क्या करता है, response करता है, मतलब जितना ज्यादा खीचों के वो इतना ज्यादा क्या करेगा, response करेगा, तो यह वाले chapters के अंतर आपने को वही पढ़ना है, कि यहाँ पर थूड़ा अलग टम में बोलना चाहता हो, यहाँ पर आपकी demand कैसे change होगी, अभी मेर मेरी साब से elasticity का, अगर में को alternate word यहाँ पर निकलना है, तो क्या निकल क्या हुआ, change, कि अगर सबसकि मेरी income change होई, तो मेरी demand कितनी change होगी, अगर सबसकि प्राइस चेंज हुआ, तो मेरी demand कितनी change होगी, अगर सबसकि फर इसा substitute goods है, अगर वो market में आ जाता है, तो मेरा existing goods है, उस पर कितनी demand affect करेगी, is nothing but elasticity of demand, let's start आपका, यहाँ पर तीन type का, जो में तुम बोला, वो ही यहाँ पर लिग दिया है, कि आपके syllabus के अंदर तीन type की elasticity कवर किया है, पहला है income elasticity, second यहाँ आपको cross elasticity, और third दिया है price elasticity, income elasticity, जैस में तुम लों को बोला, कि अगर मेरी income बढ़ती है, कम होती है, उसके base पर मेरा demand जो होगा, वो क्या होगा, increase, decrease होगा, getting my point, वो चीज़को में क्या बोलूगा, income elasticity, second हो जाए, cross elasticity का मतलब में तुम बोको just example लिया, complimentary goods, substitute goods, complimentary goods, nothing but, अपना आजाता है joint goods, जिसके अंदर आजाता है car and petrol, या तो car and diesel, but अगर substitute goods की बात करो, तो दो चीज़े आजाती, for example, coffee and tea, sugar, और जैगरी बोल सकते हो, these are nothing but substitute goods, कि अगर सफस की एक goods है, अगर उसका कोई close substitute market में आ जाए, तो आपकी demand में कैसे change होगा, it's nothing but cross elasticity of demand, और last day price elasticity of demand exam के point of view से बहुत important questions है, और इसके अंदर जो type, past type के price elasticity of demand पूचा, वो भी exam के point of view से, short note की बात क mark के लिए बात करू, important question बैटा है, price elasticity of demand नतिंबर नाम में लिखा है, price elasticity of demand मतलब वो demand मेरी change होगी because of the one factor जो होगा, मेरा price, is nothing but price elasticity of demand, अभी अगर में price elasticity of demand के अंदर बात करू sir, तो boss इसके अंदर आपके past, 5 इन लोग ने divide किया, past type की price elasticity of demand explain किया है, पहला आपका जो आएगा, perfectly elastic demand, second होगा perfectly inelastic demand, third होगा unitary elastic demand होगी, fourth relatively elastic demand और fifth होगी relatively inelastic demand, और fifth होगी relatively inelastic demand, ऐसे करके ये लोग ने कहा किया, explain किया है, one by one देखते है, बहुत important है, exam के point of view से बच्चे लोग, please highlight करके रखना, ये already मेने important question में भी दिया गया, yes, अभी बात करतो, types of price elasticity of demand, पहला ही है, perfectly elasticity of demand, यहाँ पर क्या बोलता है, perfectly elasticity of demand में ये बोलता है, कि या तो मेरा price zero change होगा, ना के बराबर, या तो change होगा, तो कुछ फरक नहीं पड़ेगा, demand को, मतलब it's a zero या तो minor change होगा, but उसके करण मेरे demand बहुत drastic change होगी है, मतलब infinite होगी है, वो चीज़को में क्या बोलोगा, price elasticity of demand बोलोगा, when the slight, मतलब हलका सा change, या तो no change, बर किसमें, in price, bring about the infinite change in the quantity demanded of that come of dt, it is called as a perfectly elasticity demand, मतलब ये actual में मेरे हिसाब से, ऐसे type की demand बहुत, theoretical is not possible, आप theoretical मान के चलो, कि आपका zero change होगी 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 demand drastic change हो रहा है, ऐसा possible नहीं है, क्योंकि आपको खुद को मालूँ है, demand का सबसे बड़ा factor है, जो है price, जबी demand उपर निचे हो सकती है, जबी तभी हो सकती है, जबी आपके price में कुछ बड़ा सा change आएगा, तो ही आपकी demand में affect होगी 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 quantity demand divided by price करोगे, तो जो change मिलेगा, जो कैसा मिलेगा, infinite, sign किसकी की है, infinite की की है, ये diagram देख रहो, price में कुछ change नहीं है boss, बढ़ते जा रही है, बढ़ते जा रही है, camera के बाहर बढ़ते जा रही है, yes, just example दे रहा हूँ, ठीक है, तो just में आपके तिम लोंके ये बोला था कि price मे zero change, but demand infinite, it's nothing but price elastic of demand, second आ जाते है, perfectly inelastic demand, चहाँ पर मेरा price उपर निचे हो रहा है, पर मेरे demand में कोई फरक नहीं पड़ रहा है, मतलब इसका उल्टा, मतलब उपर price में कुछ change नहीं है था, demand बढ़ते जा रही है, यहाँ पर price उपर निचे हो रहा है, पर demand मेरा वह ऐसे का, यहाँ पर दिखेगा आपको, कि when the percentage change in the price has no effect, no effect, no effect, on the quantity demanded of the commodity, it is called as a perfectly inelastic demand, यहाँ पर देखोगे, यहाँ यहाँ यह डिग्राम दिखेगा, डिग्राम देखके समझ में आ जाएगा, कि price मेरी उपर निचे जा रही है, price बढ़ भी रही है, कम भी हो रही है, demand जो है, demand, डि horizontal to parallel to x-axis, इसको क्या बोलेगे है, vertical बोलेगे, इसको क्या बोलेगे, vertical, यहाँ पर लिखा है, vertical, straight line to the y-axis, objective उसके लिए बनता है, तो objective इसलिए बोल दिया है, objective इसमें बहुत पार पूचा है, आगे बढ़ेगे, unitary relaxed to demand, यहाँ पर क्या होगा, कि जितना मेरा demand change, प्राइस च बढ़ेगी, मतलब 50-50, yes, 50-50 हो, over की match यहाँ पर, देखरो हो, यहाँ पर 50-50 is equal to, ed is equal to 1, illustrator of demand बोलते है, इसको is equal to 1, जा पर देखरो हो, आपको कव में भी दिखेगा, price मेरा कम हुआ, अजूम करो इसको 50 है, उतना ही same amount का, same size का 50% से मेरे quantity demand क्या होगी, बढ़ेगी, इसल बोलते हैं, बहुत बार, direct question पूचा गया, दो माक, चार माक के लिए, rectangular, please explain the rectangular hyperbola, बच चलो, गोले में से बार निकल गए, क्या sir, out of concept question आया है, कूछ out of नहीं आएगा, आपको सिले बस में से ही आएगा, आप भी भी बोला हूँ, यह मेरी commitment है, जुबान है, आपको एक fill in the blank आपके out of economics से जो book दिये university की, उसके उपर से एक fill in the blanks नहीं आने वाला है, तो जितना में बोलो, बोरो सा कीजिए, वहाँ से, वहाँ से, वहाँ से, वहाँ से, इतना हडपी है मत, books पढ़ लो, रट्टा मार लो, चार्ट लो books को, अभी भी बोलो, बहुत टाइम है, आपके पाद हाड़ी देखने जाओ, तो 120-130 पेच की books होगी, रट्टा मार के चार्ट लो, पूरे books को, आराम से आप 85 स्कोर कर सकते हो, आप उधर से उधर से करने गए तो मरेगे, यस, चलो, नेक्स आ जाए कि relatively elastic demand, चाहाँ पे, क्या होगा, कि price आप देखोगे, price मेरा कम होगा प पचास टकाई काई इंपेक्ट आएगा, for example, मेरा price सो टकाई से गिर गए, assume करो, खाली, पचास टकाई से गिर गए, तो मेरे demand बढ़नी चीए, सो टकाई से जाधा बढ़नी चीए, बढ़ेगी कितनी, खाली, पचास टकाई से बढ़ेगी, मतलब, half, ठीक है, तो आप देख मतलब, आप देख रहा, इसका half party क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, रिलेटीवली, एलस्टिक, डिमांड होगा, और येवाला, जो, काज है, तेर्फोर, demand काई तो फेज़ा सिपर स्लोब अब्जेक्टिवोब उब्जेक्टिवल से ध्यान रातना कि रिलेटिवल एलास्टिव होगा रिलेटिवली इनलास्टिक डिमांड का गया हो अरे भई अरो स्वरी ये वाला काउ अरे कहा गया हाँ ये वाला हो गया इसका काउ ये रहा स्वरी वो स्टीपर अपना उसका था रिलेटिवली इनलास्टिक का था यहाँ पर बात कर रहा हो स्वरी कन्फ्यूज हो गया थोड़ा मैं भी यहाँ पर मैं बात कर रहा हो रिलेट रिलेटिवली एलास्टिक डिमां गीरा तो 200 अका से मेरी बढ़ेंगे इसरम्ध बढ़ रिलेटिवली एलास्टिक डिमांट यहाँ पे को प्राइस में чис Senator 200 अका से demand बड़ी इस नतिक बड्ट relatively elastic, demand उसको flatter बोलते हैं अभी उसको Ultra, relatively in elastic demand inelastic मतलब इतना change नहीं हогा, elastic का मTT ठीज होता है अब fuss इन elastic में इतना change नहीं होगा, suppose कि for example अभी हाँ, 诸ेक्ट क किन हाँ ख होला, में वांसे दवर हना चाहता हूँ कि je चाहा पर मेरा 100 टका से price गीरा, तो hardly 50 टका से मेरी demand बढ़ेगी, इसनातिक बढ़ स्लिपर काउद दिखेगा आपको, चाहा पर आप दिख रहा है कि 50-100 टका से मेरा price गीरा, बड्स मेरी demand hardly 50 percentage दिखिया होगी बड़ी है, Yes, इसनातिक बढ़ slipper demand काउद, ठीक है? I think so आपको clear है if you are still doubt regarding the any questions any concept, 20 comment section में डाल दीजिए sir मेरा ये doubts आपके जो भी doubt difficulty है shorter doubt किया जाएगा yes, so ऐसे करके आपको past type की क्या है elasticity है, वो भी किसकी price elasticity one second repeat करेंगे, कौन सों को से past type की है पहला होगा perfectly elastic perfectly inelastic unitary elastic and relatively elastic and relatively inelastic इसे करके करके आपको past type की क्या है elasticity of demand, explain किया है जो exam के point of view से very very important question बेट रहा है, short note के लिए बोलो या तो फिर object दो इसके अंदर बात करूँ measure column मादब 2 mark, 4 mark के लिए सभी के लिए क्या है important होगा आपका ठीक है? चलो, आगे बढ़े के methods of measuring price elasticity of demand आपके syllabus के अंदर तीन type की, तीन type की आपको क्या दिया है आपको explain किया है क्या है method, कि अगर मुझे price elasticity of method, sorry price elasticity of demand explain करना है तो आपके syllabus के अंदर तीन method count किया है one by one देखते है क्या है पहला है ratio method और percentage method nothing but आप जो price elasticity of का formula लगाते है demand divided by price is nothing but price और ratio of percentage method भी बोल सकते है अबदे को यहाँ पे लिखा है percentage change in quantity demand divided by percentage change in price यह जो आपको दिख रहा है यह वाला इसका nothing but change में होता है percentage short में लिखा है percentage change in quantity demand divided by percentage change in quantity price इसका मतलब होता है change समझ में आ रहा है, I hope तुमनों को मालूम ही होगा डीटेल में वीडियोस देखे रहेगे तो यह तो यह जो भी percentage आता है इसको nothing but ratio method भी बोलते है percentage method भी बोलते है और alternate term में और alternate term में अब्जेक्ट्विस में बहुत बार पुछा गया है arithmetical method भी बोलते है तो प्लीज बच्चे लोग इसको objectives में highlight करके रखना चलो मेरा काम हो गया आगे बढ़ेगे second method जो होगी आपकी total expenditure method total expenditure कैसे आता है price into quantity डिवाइड करूगा total expenditure method total outlay method भी बहुत बार इसको बोला गया है और यह सभी method Marshall ने explaining किया है तो once again objective इसके लिए ध्यान रखना ratio method की बात करूँ total expenditure this method is also developed by the professional Marshall yes तो यहाँ पर total expenditure के अंदर क्या होगा price into quantity डिवाइड करूगा इसन अधिक बाद total expenditure method बोले गये इसको यहाँ पर तीन divide किया total expenditure के अंदर relatively elastic, relatively inelastic और third unitary elastic इससे करके तीन explain किया है वो same relatively elastic मतब greater than 1 unitary elastic मतब ed is equal to 1 और relatively inelastic मतब less than 1 मतलब यहाँ पर मेरा price change होगा अगर मेरा price change होगा तो commodity increase होगी बहुत जादा मतलब यहाँ पर expenditure बोल सकता हो sorry, outlet का मतलब expenditure बोल सकता हो जादा होगा अगर सपोज कि for example यहाँ पर मेरा जितना price change हो रहा है उतना ही same rate outlet इस नतिक बड़ constant इस नतिक बड़ elastic unitary elastic demand अगर relatively inelastic की बात करू price change हो रहा है बड़ मेरे outlay क्या हो रहा है decrease हो रहा है कम हो रहा है nothing but is less than 1 is nothing but relatively inelastic demand ऐसे करके 3 expenditure को 3 में explain किया है जहाँ पर देख रहे हो हम यहाँ पर यह लोगा table format में easily explain किया है पहला ही है greater than even वाला कि जहाँ पर आप देख रहे हो price मेरा 10 था पहले quantity demand 6 था तो मेरा total expenditure कितना था? 60 था बतब total खर्चा बोल सकते हो पर जहाँ पर मेरा price increase हुआ of course demand कम ही होगी price increase होगा तो मेरा demand क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी but total खर्चे की बात करो total खर्चा भी क्या होगा? बढ़ेगा demand quantity demand मेरा कम की तो भी मेरा खर्चा क्या होगा? बढ़ रहा है nothing but ED is greater than 1 अभी यहाँ पर बात कर दे B वाले पार्ट में देखो यहाँ पर demand price बढ़ रहा है demand कम हो रहा है देखो यहाँ पर example दिया 30 price था quantity में कितना भाई कर रहा था? 4 भाई कर रहा था तो भी मेरा खर्चा कितना था? 120 अभी बात करो 40 price बढ़ा quantity demand देखो कम हो रहा है 4 से 3 हो रहा है बढ़ खर्चा देखो 40 इंटू 3 करो के तो भी 120 ही रहेगा मतलब मेरा total outlay पर इतना फरक नहीं पड़ा मतलब इस नदिग बाट ED is equal to 1 Unitary Elastic Demand बोल सकते हो बस लास्ट less than 1 चहाँ पर price देखो बढ़ रहा है यहाँ पर ही price बढ़ रहा है quantity demand क्या हो रही है? कम हो रही है और ultimately जो मेरा खर्चा है वो भी क्या हो रहा है? कम हो रहा है इसलिए less than जो अपने उपर पड़ा वो quantity demand का था यह total outlay का है नदिग में total expenditure का है Next आजाएगा point method और geometric method यह भी Marshall नहीं दिया है देखो तीनों तीन आपको method explain किया Marshall नहीं explain किया तो objectives में आया का है confused नहीं होने का है तो point method के अंदर और geometric के अंदर बात करो तो point is a base to calculate your elasticity of demand जहाँ पे आपको linear demand काऊ linear demand काऊ और non-linear demand काऊ को क्या क्या है elaborate किया है explain किया है अभी यहाँ पे देखो कि तो इस लोग ने P is a target जहाँ पे linear demand काऊ की बात करो तो is a straight line है और यहाँ पे देखो मैं तोड़ा उपर ले ले था दोनों को simultaneously explain करने की try करता हूँ देखो यहाँ पे आपको दिखेगा linear demand काऊ के अंदर बात करो तो यहाँ पे जो curve है वो straight line है अगर मैं बात करो non-linear demand काऊ की तो यहाँ पे आप देखोगे तो curve जो होगा जैसे rectangular hyperbola जैसे curve दिख रहा है आपे मतलब एक यहाँ पे जो काऊ को नाम भी इरे ले लोग ने explain किया था एक मिंडे को उपर लिखा है कहाँ पे तो कि कहां convex to the origin मतलब एक काऊ non-linear demand काऊ है मतलब एक round shape में आपको like hyperbola जैसा काऊ दिख रहा है आपे तो यहाँ पे इन लोग ने same explain किया है इन लोग ने same मतलब elasticity relatively elasticity sorry relatively in elasticity and unitary elasticity यह diagram को explain किया है कि मतलब यहाँ से अगर यहाँ से divide करो के तो कितना होगा यहाँ से यहाँ पे divide करो के तो कितना होगा यहाँ से यहाँ पे तो यह पूरा explanation यहाँ पे दिया है detail में अगर वीडियो से तो holiday मैंने बना है प्लीज आकर देख लीजिए यह purely revision session है सब चीज़ें यहाँ पर नहीं पढ़ापा होगा फटा-फटा-फटा-फटा- यह नेचर ओफ कमोडिटी के वे आपका कमोडिटी काईस है सपोज कि फर एजांबल लग्जरी आइटम की बात करूँ कमफर्ड आइटम की बात करूँ चो मेरी डिमांड को इतना नहीं चेंज करेगा समझ मा रहा है कि ने देखो यहाँ पर नेचर केंट क्लासिफाइब कमोडिटी नेसेसरी कमफर्ड लग्जरी डिमांड डिमांड फॉर नेसेसरी गूर्स लाइक फूट ग्रेंड मेडिसीन टेक्स्बूक अटेक्स्टा इस रिलेलेटिवली इनेलास्टिक अगर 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 उसका बाव सबसके जो तीस रुपए की थेली आती है अगर दस रुपए भी हो गया तो अपर नमक थो ज़्यादा खाएगे वो तो जितना सब्जी में डालेगे अपन जितना खाएगे उतना ही खाएगे उसमें उतना इंपेक्ट नेएक बड़ेगा इसलिए हो जाएगा तो अफकोस मेंड़ी मार्केट में अपनी मार्केट के अंदर को सब्सीटुड है नी तो अपनी इतनी इफेक्ट नहीं करेंगे मतलब इतनी चेंज नहीं होगी इसलिए इनलास्टिक रहेगा तो यह आप लिक्का है Demand for a commodity will be a more elastic if it is a close substitute मतलब जादार changes देगी अगर market में substitute goods है जैसे coffee and tea बट अगर suppose कि for example commodity having a no close substitute like salt, salt का कोई substitute नहीं है हाँ, brand अलग-अलग हो सकती है, टाटा नमक and all पर हाँ, उसके अंदर नमक का taste हो एक ही है न, समझ में आ रहा है कि नहीं पर उसके अंदर मेरी elasticity इतना change नहीं करेंगी मतलब यह हो जाएगा inelastic demand जिसका कोई competition नहीं है जो product का उसकी demand में इतना change आता नहीं है अगर suppose कि close substitute होगा तो of course demand में बहुत जादा change आएगा देखो, elastic and non-elastic में फरक इतना ही है elastic मतलब ज्यादा change होना और inelastic मतलब इतना change होगा नहीं नो effect बोल सकते है यह next हो जाएगा number of use of course अगर suppose कि for example multipurpose use के लिए कोई goods है जैसे कि electricity is more elastic मतलब उसके changes बहुत ज्यादा हो सकती है correct तो वो एक multipurpose use होगी तो some level पे वो less elastic हो सकता है अगर मैं detail में बात करूँ उसको तो एक more extended level पे बात करूँ तो उसकी elasticity इतना change नहीं होगी जितना जो luxury items मैंने बात किया luxury items हो गई बाद मैं आपन बात गया substitute items इतना change नहीं करेगी मेरी किसको multipurpose use को कोल हो गया electricity होगी जिसकी change इतना नहीं होगी मतलब होगी पर इतना effect दिखीगी नहीं इसलिए आप बोलने चाहो तो आप बोल सकते हो is a less elasticity of demand habits की good बात करूँ सबसकी drunker होगया drugs ले रहा है उसकी electricity में इतना change नहीं आएगा वो जितना ले रहा है उतना ही लेगा उसके price से कोई लेना देना नहीं होगा वो जितना लेना है उतना ही लेगा वो इसलिए उसकी भी price price बले लिच्छे आजएगा इसा है कि price कम होगी तो सब drugs लेना शुरू करें कि नहीं उसकी demand inelastic ही रहेगी उसकी demand में कोई फरक नहीं पड़ेगा इसलिए वो inelastic रहेगा या पर लिखाया पड़ लेना durability की बात करूं कि अगर जिसका goods बहुत ज्यादा टाइम तक टिकने वाला जैसे furniture is a durable goods बिगरता नहीं जनरली तो उसकी demand relatively elastic होती है बहुत ज्यादा चेंज होती है क्योंकि वो अगर price कम हुआ उसका तो आपको मालूम है कि बाई सब्सक्राइज कम हुआ में को furniture लेना है पर क्या होगा impact पड़ेगा income of the consumer बाद में सब explain नहीं करने मेट होगा urgency of needs and time period तो यह जिसा आजा नातिक बड़ factor affecting elasticity of demand की consequence से इसे मेरे factors होगे जो मेरे demand पे effect करेगा या तो elastic या तो inelastic कि इसको जरूरत है किसको जरूरत है किसको के लिए importance है तो यह पर importance तो प्रोडूचर हो जाएगा importance to the government जो taxation policy बनानी government को और import export policy बनानी तो उसके सब एंगल को अगर policies बनानी यह government को तो यह policies के लिए सब चीजे बहुत ज़्यादा जरूरी है कि कितना import हो रहा है कितना change हो रहा है demand के अंदर तो यह सब चीज़ को आप government क्या करते है आप consider करके क्या करते है policy बार निकालती है important in factor pricing, importance in a foreign trade and public utilities and proportion of the expense demand दीचा तो desire नदीबट, elasticity of demand कहा कहा consider किया जाता है कहा कहा उसका importance है generally यह तो बहुत limited आपको options दिए इसके लाग बहुत जगा, elasticity of demand का impact होता है yes तो यहाँ पर आपका chapters number 3B solve हो जाता है अगर आपको कोई specific doubt है कोई specific point को लेके तो comment situation में डालना, already मैंने detailed videos बना दिया इसका तो आप मेरे playlist में जाना है आपको detail में दीखेगा आपको लग रहा है कि इरेंसर यहाँ बगार है यहाँ बगार नहीं रहा है, यहाँ बगार नहीं रहा है, इसलिए revision के तरह बढ़ा रहा हो तुम लोगो अगर आपको detail में videos चीए तो already में detailed videos live session में मैंने पढ़ाया था, अब जाओगे playlist में जाओगे आपको वीडियो दिखेगा, detail में एक एक लाइन को क्या किया है, यहाँ पर क्या time थोड़ा कम होता है, मुझे 20-25-30 मिनिट पर क्या करना है, इसलिए फटाफट घुमा देता हो, फटाफट घुमा देता हो, मतलब फटाफट भगा देता हो, पर हाँ purely revision session है, revision में इतना ही मिलेगा, आपको detail videos आपको पास already है, देख लेना, next video में आपन continue करेंगे chapter number 4 को, चहाँ पर आपन पढ़ेगी important question जो को law of supply, yes, तो till time प्लीज आने के लिए update रही है, को specific comment जो तो बिन्दास कमें स्रिक्शिश में डाल दी है, और हाँ, चाहते जाते हैं, अगर like नहीं है तो please video को like कर दीजे, share कर दीजे, और subscribe कर दीजे और सबसे important चीजे, share करना अपने सभी फ्रनेसर कर लिए, thank you so much, hello student, welcome back, उमीद करता है आपने सब लोग ठीक होगे, आज अपन chapter number 4, economics का क्या करेंगे, discuss करेंगे, already मैंने chapter number 3 तक, मतलब 3A and 3B, तक मैंने already revisions कर लिया है, already सभी chapters का आपको detail में वीडियो सीगे, तो already playlist में जाओ किस की रहा देख रहो, जाके देखो, आप सभी के लिए बनाया है, और like करना है, और share करना है, अकेल अकेले नहीं पढ़ना है, मातारा निप आप देगी, तो आपको सभी के साथ प्रेंट तरकर करत क्या करना है, वीडियो को share कर देना है, और आगे करेंगे, chapter number 4 revision के साथ, कि यहां पर आपको detail में नहीं पढ़ा होगा, आपको यहां पर summary format में समझा दूगा क्या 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 होता है, चल्ड़ चप्टर नभर 4 पर आता है, supply analysis अभी supply का मतलब क्या होता है, I hope you know very well, उसे पहले certain concept पढ़ लेते हैं कि अब बात करो stock stock का मतलब वह होता है कि भाई seller कभी भी कहीं भी available क्या करने के लिए delivery करने के लिए is nothing but stock stock के अंदर वो potential है वो power है कि जब भी market में demand आये customer क्या करे demand करेगा तब इस supplier क्या करेगा goods क्या करेगा supply करेगा और तब अब तक जो goods कहां पर रखते हैं फेराउस में रखते हैं वो चीज़को आप बोल सकते हैं तो stock is nothing but total quantity of commodity available for sale with the seller at a particular point of time particular point of time का बता बता है जब भी market में demand आती है customer seller supplier क्या होना चाहिए available होना चाहिए वो goods supply करने के लिए बाद में आ जागा supply supply का मतलब भी क्या होता है nothing but आप अगर मैं simple भाशना में बोड़ो supply is nothing but कोई भी goods supplier seller क्या कर रहा है consumer की need को fulfill कर रहा है वो इस नतिक बड़ supply supply is a relative term it is always expressed in relation to the price बात करो price से time से और quantity से मतलब मैं तो बोड़ो जश बोला कि कोई भी टाइम पर कोई भी कभी वो goods supply करने के लिए ready है उसको आप supply बोल सकतो simple time में yes अभी supply की अगर मैं को definition करना है price के साथ price के तता अगर मुझे supply को क्या करना है दिफाइन करना है तो देखो पहली बात तो यहां पर आपको खुद को मालूम है कि उलेडी जीसे डीटेल वीडियो देख रहेगा उसको मालूम है कि supply और price का जो रिलेशन से वो क्या है direct है मतलब अगर price बढ़ी तो supply भी बढ़ेगी क्योंकि आपको किसके एंगल से सोचना है जब भी आप supply पढ़ोगे न तभी आपको producer बन जाना है producer या तो seller बन जाना है seller मतलब supplier बन जाना है कि आप अगर suppose कि कोई goods क्या कर रहे हो आप sale कर रहे हो seller बन जाना है तो आप क्या सोचोगे कि जितना price बढ़ेगा उतना में sale ज्यादा करूगा क्योंकि उसके करना क्या होगा मेरा profit बढ़ेगा price कम होगा, supply रोग दुगा, supply कम करोगा, उससे कक्राना है, loss क्या होगा, कम होगा मतलब आप जो relations देख रहे हो, supply और price के बीच में हो क्या है, direct relations है नई की inverse relation अपने भष惯 देखा था की demand और price के बीच में जो relations है उसमें क्या है, inverse relation है कि वह अपन किसके एंगल से पढ़ रहे थे वह कस्टमर के एंगल से पढ़ रहे थे कि कस्टमर तभी बाई करेगा जबी प्राइस कम होगा कस्टमर कम बाई कभी करेगा जबी प्राइस हाइक होगा तो वह जो रिलेशन्स था वह किसके एंगल से सोच रहे थे अपन कस्टमर क जाधा करूँगा तो मुझे क्या मिलेगा प्रॉफिट मिलेगा तो यह सप्लाइग की सिंपल डेफिनेशन से अभी इंडिविजर सप्लाइग काओ क्या होता है देखो रिलेशन देख रहे हैं आप यह काओ क्या जा रहा है अब बोल सकतों लेफ्ट टू राइट यह अगर मै इंडिविजर सप्लाइग काओ की बात कर या तो मार्केट सप्लाइग काओ की बात कर दोनों डाग्राम आपको दिख रहा है तो दोनों का काओ अफ़र्ड मूवमेंट में जाएगा कि जैसे यह प्राइस बढ़ेगा प्रोडूशर सप्लायर क्या करेगा अपनी कॉंटिट अब मतलब में फेक्टर बूल सकते हो क्योंकि आज अपने जैस्ट्वग पर भी पढ़ा कि सप्लाइज रिलेटिव टर्म रिलेटिटिव टो प्राइस हो गया तो यह फर्स्ट आपका जो डिटर्मिनेट भी सैट होता है कि इसके बेस पर होता है प्राइस प्राइस बढ़ेगा तो मेरी सप्लाइज क्या हो जाएगी कम हो जाएगी क्योंकि कॉस्टमर भाई नहीं करेंगे अगर सबसकि ऐसा टेक्नलोजी यूस कर रहा हूँ जिसके कारणा फैवरेबल इंपेक्ट पढ़ रहा है मतलब जिसका कॉस्ट कटिंग हो रहा है कॉस्ट कटिंग हो इस प्रास्ट्रक्टर फैसिलिटी जैसे कि ट्रांस्पोर्ट हो गया क्मुनिकेशन सब्सक्राइब अक्रियाग हो रहा है तो अल्टिमेटली मेरे कॉस्ट अप्रोड़क्ट्चन नंदिक बढ़ सोरी कौस्ट अप्रोड़क्ट्चन क्या बलो का विक्या होगी इंक्रीज ह जाम होगी और उस्टिपेट्रीक अगर कोई फैवरेबल पॉलिसी लाता है तो अधर फैवरेबल पॉलिसी लाता है तो उस पे वी डिपेंड करता है कि मेरा सप्लाइब क्या इंप पड़ेगा तो ऑफ़कोस यह सब नेट्रे अगाई तो वाइज अफ्कॉस अप्लाई डिक्रीजी होने वाला है नाइस अजय का मतब जनरली यह जो जो एग्रिकल्चर गूर्ट से उस पर डायरेक्ट इंपेक्ट पड़ता है मैं बात यहां पर स्टील की बात नहीं कर रहा हूं कि यहां पर कोई रेफ्रेजिशन गूर्ट की बा अगर अगर मैं सोच रहा हूं कि मुझे मालम में फूचर में दीवाली आ रही है नेक्ट मन्त में तो बाई उदर जो चीनी का बाउट 30 विपादा हूं आपर 40 विपाद पर केजी मिलेगा तो में क्या करूगा अभी कम प्राइस पर क्या करूगा सेल करूगा मतलब सुरी ज दीवाल में ज्यादा सप्लै करूगा त्यक्या उसे न क्या होगा मुझे प्रोफिट होगा नेक्स हो जाएगा अधर फ्रेक्टर अलसो को का law of supply very very important question for your board exam जो आठ माग के लिए भी fit हो सकता है मेरे साब से अभी law of supply का fundamental यह प्रोफेशल आलफर मार्शनल ने दिया उसकी books principle of economics 1980-90 यह उसमें clearly उसने जो law of statement का जो हाट है statement of law clearly लिखा है other thing being constant मतलब सब चीज़े क्या है constant है higher the price of the commodity more is the quantity supply and lower the price of the commodity less is the quantity supply यह तो जो अभी जास में हिंदी में बोला हूं इंग्लिश में बोल नहीं कि भाई जितना supply price बढ़ेगा उतना जाधा supply होगा जितना कम price होगा उतना कम supply होगा once again repeat कर रहे कि मेरे साथ है statement of law क्या बोला है other thing being constant higher the price of the commodity more is the quantity supplied and lower the price of the commodity less is quantity supplied simple sober form में इन लोगने law को क्या किया statement of law बनाया है supply का जब भी आपको law आता है तो हम्मेशा है इसका हाट जो है statement of law लिखना भूलना नहीं है बाबा प्लीज एक मार्क से उसका यस चलो assumption of course सभी लोग अपने डीम्यू पड़ा डीमांड पड़ा सबके assumption है आगे वहाई ने वर्ड लिखाया other thing being a constant मतलब सब चीजे क्या स्थीर है तो अफकोस यह assumption के base भी बनाया है देट सी क्या-क्या यह constant रखा है भाई ने पहला ही यह constant cost of production जरूरी थोड़ी है कि भाई अभी बात करूँ लास्ट जो कॉस्ट सपस्किए मारकर बनाने का खर्चा मुझे 10 रुप्य आ रहा था अजूम करो एक्जांबल दे रहा हूं तो जरूरी थोड़ी कि इस साल भी मुझे 10 रुप्य या तो ज्यादा भी आ सकता है कम भी आ सकता है कॉंस्टन कभी भी नहीं ले सकता तो पहला है अजूम्शन सेकेंड है इसको जो टेक्निक बनाने के लिए सरूरी नहीं के एवरी है सेम हो चेंज भी हो सकता है तो यह भी क्या अजूम्शन इसलिए बोले कि अज्यूम करो पर इस ट्रैक्टिकली नॉट पॉसिबार कि नॉटि जीन वेदर कंडिशन किया बहुए अपने मौंशन कभी भी चेंज होता है लडकियों की मू चला ऑफ की और यह यहांतिए आपर बया के लगों से exert Unit of इस नहीं की होता है नो चेंजिन गॉवर्मेंट पॉलिजी कभी चेंजी नहीं होगी अजम्शन भाई आपका सप्लाइ जो बना है यह सब अजम्शन के बेस पे बना है अभी बोलाँ इसको अजम्शन में लिखा है नो चेंजिन ट्रांस्पोर्ड कर अगर आज सबसक्कि फॉर एक्जांबल पहल सब्सक्राइब भी लग सकता है डिपेंड ऑन ट्रांस्पोर्ड फैसिलिटी नैस्ट रॉलेगा प्राइस अधर बूट्स रिमें कॉंस्टन सब्सक्राइब कर रहा हूं तो बाखी सब अधर फेक्टर के अधर बूट्स के भाव क्या सेम ही होगे पॉसिबल नहीं है कॉंस् आपको कॉंसी कॉंटिटी में बेच रहे हो क्या आपका बिजनस है वो डिपेंड करता है इंडेस्ट्री टू इंडेस्ट्री ऑल्सो यह सो यह हो जाएगा अधर आपको कॉंट्रों किया है चाहां पर क्लियरली एक्स्प्रेंग किया कि जैसे जैसे मेरा प्राइस बढ़ते जा रहा है दिख रहा है यहां पर 10,20,30,40,50 वहीसे वहीसे मेरा सप्लाई भी देखो 100,200,300,400,500 इसे क्या हो रहा है बढ़ते जा रहा है अगो तुम लों को यह डाइगराम देखके समझ में आ रहा है में क्या बोलना चाहता हूँ let's see आपको ड्रो करके दिखाता हूँ देखो यहाँ पर यह रहा जैसे जैसे मेरा प्राइस बढ़ रहा है वैसे वैसे मेरा क्या हो रहा है सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा है इसलिए स्लोप दे रहा है थोड़ा रॉंग है यह दा अपर मुमें चो लौ बोल रहा है क्या बोल रहा है प्राइस बढ़ेगा तो सप्लाई बढ़ेगी प्राइस कम हो तो सप्लाई कम होगी यह एक्सेप्शन पर एप्लीकेबल नहीं होगा इसका उल्टा होगा मतलब अगर प्राइस बढ़ी तो सप्लाई कम अगर प्राइस कम होई तो सप् करो ज़ेखो आज कोई भी लेबर हो वरकेर ओएडल रहे चाहेगा कि जितना में ज्यादा काम कर ओओ इतना ज्यादा मुझे का मिलें पगार मिलें सपाज के फर एक चाहेंपल ले आ क्वेर में सेम रुपर है जो दिन था 5 करता है उसको मिल रहा है 5 गंडे का 10 रुप्या ब्ला पकरад देक्ट की आगर तो आर यह ज्याधा है च्रुपया और देगे अ ठीक है तो उससे भाजड ने 6 गंटा क्या 600 रुपया लेकर गया बाद में क्या बोल ला कि अगर तू और ज़ describing होगा एक साल के बाद उसका increment हो गया इशे सस्थे गंटे के उसका इंक्रेमेंट नौन पर आर बेशिए होगा कि dw assembli होust पर आर वहां पर उसके सुशंब्स हगा अभी वो क्या ग पर आर तो अभी वो क्या करेगा, पहले वो क्या सोचता है, मैं यक छे घंटा प्र नहीं कि में च्छेू सुन सब्सक्राइब कोई भी लेबर हो आज एक आलसी बना बोल सकते लेजीनेस फील करने लगता है कि जाहापर उसको लग रहा है कि जाहापर पहले में चोंटा का था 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 तौ इस झाली्यों को गरूं सब्सक्राइब तो जो आपका काउद देखो कि ना बैक्वर्ड के बैक्वर्ड थ्रू चला जाएगा देखो पहले यहां पर एक एक गंडे का सो रुपय में तो पांच गंडा काम करता था बाद में उसको दोसो किया साट गंडा काम घ्राइब दा आज भी बढ़े उसके चाहँ दाला लीजिनेश आप देख रहे हो यह पर चाहां पर उपड़ जा जा रहा था सड़नली बैक्वर्ड चला गया definite प्राइब प्राइब खानेश हई पर उसका जो supply करने का time है वो क्या हो जाएगा कम हो गया वरना अपने law of supply में clearly पढ़ा था कि जितना price बढ़ेगा उतना वो supply करेगा service पर यहाँ पर क्या कर रहा है price बढ़ रहा है पर इतना supply service कर रहा नहीं है यह तेक हो जाएगा exception is law of demand second बोलता है agriculture goods अफकोस यह depend करता है season base पर कि आपने देखते है कि बाई कोई goods season पर उसका price है पर non season की अगर मैं बात करूँ इवन दो supply उसकी ज्यादा है demand उसकी ज्यादा तो भी उसकी price कोई भी हो उसकी supply इतना impact नहीं करती है देखो सब्सक्राइब नहीं समझ मैं आप ठोड़ा explain करो देखो क्या लेका तो law of supply does not apply to the agriculture goods as they are produced in a specific season and their production depends on the weather condition due to the unfavorable change in the weather if the agriculture production is low the supply cannot be increased even at a higher price suppose for example यहां पर लोग नों बहुत simple example form में लिका है कि पहले तो agriculture goods पर applicable इसलिए नहीं बोला law of supply क्योंकि वो डिपेंड करता है weather पे अगर suppose for example weather खराब रहा weather क्या रहा खराब रहा फले आप एक पहले सब्सक्राइब एक केजी वीट का 40 रुपया था ठीक है अगर for example वीट कंडिशन जो जी वेदर कंडिशन अच्छी नहीं रही फसल इतनी अच्छी नहीं हुई तो जहां पे इवन तो आप सो रुपया भी देने के लिए ते रेडी है ना कस्टमर पर आप लाओगे कहां से वीट अगर suppose for example इतनी फसल हुई नहीं तो आप वीट कहां से लाओगे किस्टमर के वांट को कहीं से सटिस्फाय कर रहा है तो भी वरना अपने क्या पड़ा पड़ा था कि अगर सबसकी प्राइस बड़ेगा देखो 40-100 रुपया हो रहा है पर केजी प्राइस देखो सांट रुपय का जंप है अल्मोस्ट डबल से भी ज्यादा तो भी एक अपना पर अग्रीकल्चर प्रोड़क्शन का यह लो है दो कम है इंशॉट त्यार सप्लाइट कैनोड इंक्रीज इवान अट हाइप्राइस मतलब यहां तो यह प्ल्ले नहीं कर रहा हूं तो भी उसकी सप्लाइद इंक्रीज नहीं होगी क्योंकि उसके प्रोडुक्श urgent need for cash अगर कोई supplier को urgent में cash की जरुवत है तो वो क्या करेगा कम price पे भी क्या करेगा goods निकाल देगा क्योंकि उसको hard cash की क्या है जरुवत है वनना law क्या पड़ा दापन है supplier तभी sale करेगा जादा जबी पैसा बढ़ेगा price बढ़ेगा तभी यह वाले scenario में क्या होगा अगर वो supplier को पाइसे की urgent need है तो भी वो कम price पे भी क्या करेगा supply कर देगा next perishable goods of course perishable जो goods bigger जाने वाला है तो वो कम price पे भी या करेगा sale कर देगा कि ज़्यादा loss ना हो मुझे और last is rare goods से कोई फरक नहीं पड़ता आपके supply पे वो price बड़े कम हो उसकी supply इतना ही इतना ही रहेगी मतलब उत्रा उस तो आप change नहीं हो जाएगा in short rare goods rare goods ही होता है मतलब वो एक देखते है ना अपन old coin हो गया old pentings हो गई rare goods के अंदर count होता है तो वो सभी चीज सभी लोग नहीं लेते है भले उसका price बड़े की कम है उसकी demand पर कोई supply पर कोई इतना impact पड़ता नहीं है यह हो जाएगे exception to the law of supply बात में आते हैं उमिद करता है तुम लोग को समझ में आया है if you are still doubt regarding the any questions please मुझे बिंदास कमेंस केश्चन में डाल देगा वना मुझे सपना नहीं आए कि मेरा बच्चा उदर अंधेरी में बेटा है उसको यह doubt है या तो वो बच्चा मेरा वीरार में बेटा है उसको यह doubt है जब तक आप comments नहीं लिखो क्योंकि वह लोग उमीद करते है कि आप क्या करो diagram draw करो यह जो laser time जो दिख रहा है ना backward backward bending का वो उन लोग क्या कर रहा है उमीद करते है कि यह 4 mark के अंदर आप यह draw करके आव with table समझ में ला था बता दिया है एक important चीज निकल का था concept पर नो को बता दिया ठीक है चलो आ जाते हैं next concept पे variation of supply and change in supply यह उलड़ी variation in demand and change in demand पढ़ा था वाईसा ही type का है कुछ change नहीं यह इस में variation in supply क्या बोलता है कि यहाँ पे मेरा जो factor होगा वो price ही होगा जो demand में बोलता है कि जो factor होगा मेरा कौन सा होगा price होगा अगर price उपर निचे होगी तो ही मेरी supply change होगी suppose कि for example variation के अंतर दो concept आता है पहला होगा expansion of supply और दूसरा हो जाएगा contraction of supply expand अभी हो सकती supply जभी price क्या होगी हाइक होगी यह तो general law बोलता है किसका supply का कि price बढ़ेगी तो ही supply बढ़ेगी इस अधिकबड expansion of supply अगर contraction of supply मतलब कम कभी होगी जभी price कम होगा तो हो जाएगा contraction of supply one second समझा तो क्या बोलता है variation supply किस पर focus करता है खाली only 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 price पर focus करता है कि अगर मेरा price उपर नीचे हुआ तो ही variation of supply कहला होगा otherwise नहीं कहला होगा ठीक है पहला यह होगा बनलब other factor remain constant price ही उपर नीचे होगी यह variation of supply बोलता है अभी उसके दो concept आ जाता है expansion of supply and contraction of supply expansion of supply तभी कहला है कि जब भी price क्या होगी बढ़ेगी और मेरी supply बढ़ेगी तो expansion of supply में बोलूगा अगर मेरी price कम हुई supply कम करूगा इसन दिमपर contraction of supply जो हिंदी में बोलो बच्चे लोग मेरे प्यारे बोले बच्चे लोग वही इंग्लीश में यहा पर लिखा है तो change in supply जो demand में भी बोलता था कि other factor मेरे क्या होगे change होगे बड़ मेरा price क्या हो जाएगा sorry yes मैं confused हो गया यहाँ पर क्या बोलो change in supply में क्या होगा कि आपके other factor क्या होगे constant हो जाएगा other factors क्या होगे change हो जाएगे price remain constant हो जाएगा तो मेरा क्या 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 लाएगा change in supply क्या लाएग प्राइस एड आए बोफ सेम्राइगा अधर फेक्टर डिया कर्या होगा उपर क्या पढ़ा था है वीडेशन अवर्फेक्टर क्या हो गेग है सुर्ण और चेंज रहे होगा बहुत कन्फूजन हो रहा है कंफूजन करना है वापस में एक्सप्लेंग कर रहा हूं पहले तो मैं एक्स में गता हो, variation in supply क्या होता है, change in supply होता है, variation in supply में अपने का पड़ा था हम, कि मेरा price एक्की factor है, जो जो होगा change, other factor, constant रहेगा, change in supply में क्या बोला है, change in other factor क्या होगे, मेरे change होगे, price remain constant, इसलिए पर change in supply, अभी मैं बात करता हो, variations के अंदर, one second बात करू, उस response of supply अभी होगे, जभी मेरे price बढ़ेगी, तो यह expand होगे, जभी price कम होगे, तभी contraction होगे, अभी बात करता हो, change in supply में, जभी मेरे other factor उपनिक्चे हो रहे है, मतलब, favorable, unfavorable बोल सकता हो, पर price क्या है, मेरा constant है, या इस अधिक पर change in supply, तो अगर इसके अंदर पर बात करो, दो points आते है, increasing in supply and decreasing in supply, increasing in supply तभी होगा, जभी मेरे other factor, for example, other factor कौन से होगे, price के लावा, income, government policy, infrastructure, technology, income, बाते government policy, बोल दिया दोनो, income हो गया, government policy हो गया, infrastructure हो गया, तो अगर सपोज कि यह सब factors मेरे, यह factors अभी favorable हो गया, यह सब अगर favorable होगा, तो मेरा supply क्या होगा, increase होगा, इस द अगर यह सब factor मेरे, जैसे कि मैं बात किया अभी, income हो गई, infrastructure होगा, technologies हो गया, अगर यह सब चीज़े मेरे unfavorable में जाता है, unfavorable में जाता है, तो मेरा supply का हो जाएगा, decrease हो जाएगा, इस दिपर decreasing in supply, yes, decreasing in supply refers to fall in supply of the given commodity due to the unfavorable change in other factors, such as the price of the input, increasing in tax rate हो गया, technologies हो गया, तो इस द जाता है नतिक बड़, other factor, तो यह हो जाएगा, आपका change in supply, yes, के अंदर दो चीज़े पढ़े हैं, increasing और decreasing, कुछ भी doubt हो, अभी भी confused हो, तो डीटेल वीडियोस दिया है, मैंने, I don't think इसके लागा, कुछ होना ची doubt, clear है, object हो इसके लिए ध्यान रखना और different between के लिए ध्यान average cost क्या होता है, और marginal cost क्या होता है, revenue के अंदर भी तीन concept रिलोग में explain किया है, total revenue क्या होता है, average revenue क्या होता है, और marginal revenue क्या होता है, पहले देखते है, total cost की बात करूँ, total cost नतिक बड़ मेरा fixed cost और variable cost, fixed cost मतलब वो खर्चा जो मेरे को होने वाला ही है, कुछ भी हो जाए, वो fixed देने वाला है, nothing but fixed cost, अभी वो कौन सा खर्चा हो सकते है, एसा example दे तो समझ में आ जाएगा, rent, अगर सबसके में यहापे production बना रहा हूँ, rent is my fixed cost, उसमें अगर में को 50 unit बना हूँ, 100 unit बना हूँ, 500 unit बना हूँ, कि नहीं भी बना हूँ, मेरे को रेंट लगने वाला है, मत भी variable cost क्या होता है, variable cost मतलब जितना unit बना हूँगे, उस पर जितना खर्चा लग रहा है, मतलब raw material indirectly में बोलने जाओ, इसा दिवाण variable cost, ठीक है, अगर मैं दोनों को merge करो, तो is my total cost मिल जाएगा, अगर मुझे average cost निकालना है, कि मुझे एक marker बनाने के लिए कितना खर्चा लगता है, तो मैं क्या घरवा, total cost divided by total quantity, suppose कि for example, 100 रुपया खर्चा लग रहा है, 100 रुपया total cost divided by quantity, यह total quantity 10, तो कितना निकल के आएगा, 10 रुपया per quantity, इस दिक बड़ एवरेज cost, अभी marginal cost का मतलब क्या होता है, कि एक unit बनने के बाद, मुझे extra unit बनाने के लिए कितना cost, आज आते हैं revenue की तरफ, revenue नदिक बड़ income की तरफ, अभी total revenue क्या होता है, अब जितना price है, उसके दाद मैं quantity को into कर दूगा, मेरा total revenue मालूम की जाएगा, मुझे कितना turnover हो, हूँ आए, yes, total revenue, price into quantity इस दिक बड़े, total revenue, अगर मुझे एक revenue जानना है कि एक market के पिछे में कितन कमा रहा हूँ, तो total revenue divided by में क्या करूबा, total quantity करूबा, तो मुझे मालूम की जाएगा, मुझे एक quantity के पिछे इतना revenue मिला है, सबस कि for example, total revenue मेरा 1000 रुपया, सबझ मैं, और मैं quantity divide कर रहा हूँ, for example, 10 से divide कर रहा हूँ, 10 से, तो per quantity कितना हुआ, 100 रुपया मैंने कमा रहा, yes, औ लास्ट है, marginal revenue मतलब, extra unit बेच के आप कितना कमा रहा हूँ, इस दिकमन, marginal utility, marginal utility, sorry, marginal revenue, yes, total revenue minus, extra unit कमाने के बाद, extra unit बेचने के बाद, sorry, कितना कमार है, उसको में minus करूँआ, तो मिला, मेरे को क्या मिल जाएगा, marginal revenue मिल जाएगा, So I think so, यहाँ पर अपना chapter क्या हो जाता है, yes, conclude हो जाता है, I hope तुम लोग को समझ में आ रहेगा, आपको अगर कुछ भी doubt है, regarding this chapter number 4, मिन्दास कमें स्क्रिक्शन में डाल गये, और next video के लिए तिल टाइम अपडेट रही है, thank you so much. Hello students, welcome back, उमीद करता हूँ, आपे सब लोग ठीक होगे, आज का जिरे जो revision sessions होगा, वो जो होगा अपना chapter number 5, economics, nothing but forms of market, already मैंने 4 chapters आपको already discuss कर चुका हो, जहाँ पर अपने पहला chapter, दुसरा chapter, 3A और 3B भी पूरा revise कर दिया है, 4 chapters, nothing but last chapter में अपने supply के बारे पे डिसक्स किया थ तो जिन बच्चों ने जो previous वाले वीडियो को नहीं देखा ना, revision session वाला, तो प्लीज बच्चे लोग ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, और आपके friends के लिए बना रहा हूँ, तो प्लीज बच्चे लोग चैनल को क्या कर जिए, सब्सक्राइब कीजिए, और और वीडियो को क्या करते है, कोई अगर ढून रहा है कि भाई, फटा पर revision session जा पर चल रहा है कि 30-40 minutes में मैं को chapter revise करना है, तो प्लीज किसकी रहा देख रहे हो, अभी भी time है, प्लीज बच्चों लोग, अभी भी delay नहीं हो है, बढ़ हाँ, अगर अभी भी 5-10 दिन चले गया ह तो फिर आप delay हो जाओगे, तो प्लीज बचे लोग, अभी study को अभी serious ले लीजिए, चो भी आपका मजाग, मस्ती, time waste करना, वो सब set aside करके, आपकी priority अभी क्या होने चीए, exam को लेके होनी चीए, next month में आपकी क्या है, board exam से, ठीक है, तो लो, without time waste, let's start chapter number 5, forms of market, देखते है, यहाँ पर क्या क्या चीजे दिया है, और exam के point office अगर में बात करू, no doubt important question यहाँ से निकल के आता ही है, perfect competition और imperfect competition के बारे में, अभी perfect competition के भी features पूच सकते हैं, और imperfect competition के अंदर बात करू, तो there is a three-fourths क्या है, market है उन्दल, ठीक है, let's start, यहाँ से discuss करता है, यहाँ पर, देख buyer और seller क्या करता है, to gather milk के क्या करता है, buying and selling करते है goods के, और in exchange of money, बाटेर वाला transaction अभी तो चलता नहीं है, बढ़ा, अगर मैं बात करू, अभी village area की, आपर अभी भी चलता है, यहाँ पर, अगर में metro city की बात करू, तो बाटेर राजेक्शन अभी almost क्या हो गया, खतम हो तो आपको उसके बजले में क्या देना पड़ेगा, cash देना पड़ेगा, classification of market की अगर मैं बात करू, classification of market on the basis of, अगर मैं place की बात करू, तो local, national, international, local मतब अपने आजू-बजू अला, national मतब अपने इंडिया में, और international मतब आउसेट इंडिया से कोई भी trading कर रहे हो, इस अध बोलते हैं मेला टाइब, मतलब मेला टाइब, मतलब ऐसी कोई market जो certain days के लिए होती है, या तो certain weeks के लिए होती है, वो market इस अधिया पर very short period of market, short period की मात बात करू, second one, short period market, वो certain months के लिए हो सकती है, अब समझ के चलो, maximum रहेगा तो साल तक रहेगा, उससे जादा नहीं में cover दरूगा, और very long period market में उसको cover दरूगा, जो more than 5 साल से हो रहा है, market उधर है, is nothing but very long period market, तो ये basis of the time हो जाएगा, अभी जो important concept है, आपके exam को point office में बात करू, तो ये वाला है, nothing but competition wise, जो आपको दो competition में divide किया है, एक है perfect competition और एक है imperfect competition, exam के point office में बात करू, तो different between majority time आया गया है, perfect competition और imperfect competition के बारे में, तो please बच्चे लोग different between के form में क्या करना, पढ़ लेना, दो से तीन माक का आपको जो भी different between आता है, आपके help हो जाएगा, इसका, यहाँ पर अगर different between आपके syllabus के अंदर, बुक्स के अंदर नहीं दिया, तो टेंचन लेना नहीं है, आज कल Google, प पूरा different between explain करेगा, screenshot लेना, तो screenshot लेलो, या तो अगर आपको बुक में लिके आदो, बुक में लिक लो, समझ महारा है, बेटर है कि बुक में लिक लो, गड़ी-गड़ी, इंटरनेट पे जाने के अच्छा है कि एक बन screenshot लेके आदो, आप लिक लो, बुक के अंदर, आने के आइडियल आप बोल सकते हो, इमेज न रिक, मतलब आप मान के चलो कि ऐसा टाइप का कोई मार्केट होगा, पड़ एक्चुली, प्रेक्टिकली ये मार्केट पॉसिबल नहीं है, अगर मैं बात तोरू, इंपर्फेक्ट कॉम्पेटिशन के अंदर, यहां पे भी certain पड़ हां, as compared to, अगर मैं को perfect से बात करना है, तो यह मार्केट क्या है, it's a real market, मैं किस से compare कर रहा हूँ, ध्यांचर सुनो, मैं perfect से compare कर रहा हूँ, perfect से अगर मैं imperfect market को compare कर हुआ, तो imperfect क्या market दिखेगी, आपको certain time real दिखेगी, कि actual में ऐसे type की market है, समझ में आ रहा है, बढ़ हां, actual में नहीं है, अगर individual इसको explain करना है, imperfect competition में तो certain concept आइसा है, जो monopoly created market, जो actual में possible नहीं है, nowadays इतना competition ही, market create करना is very difficult, अगर अगर आप monopoly create कर रहा हूँ, तो case लग जाएगा आप पे, समझ में आ रहा है कि नहीं, बढ़ अगर मुझे इन दोनों में difference करना है, create करना है, कि perfect competition कोन real है, तो imperfect क्या है, real market है, समझ में आ रहा है, ठीक है, चला, तो imperfect न अंदर भी दिखने जाएगए, तो तीन डाइप की market आपको दिया गया है, आपके syllabus के अंदर, monopoly क्या होता है, oligopoly क्या होता है, और monopoly stick क्या होता है, इस चारो जो है, आपको point of exam को point of exam बहुत इसको बहुत क्या किया है, important में count किया है, ठीक है, चला, let's start with the perfect competition के साथ, चालू करते है, perfect competition का पहले definition, meaning देखते क्या है, perfect competition is a ideal and imaginary concept of market, rather than actual market, जो मैं तुमनों को जश्च बोला, same चीज़े यहापर repeat किये, according to the Mrs. John Robinson, perfect competition, यह सब चीज़े ज्याद में रखना, क्योंकि अब्ज़े में आता है, यह सब चीज़े, yes, perfect competition previls when the demand of output of each producer is perfectly elastic, perfectly competition market is one in which the number of buyers and seller is very large, पहला फिच्चन हो जाएगा आपका, कि large number of buyer and large number of seller, बच्चे लोग मैं यहापर revision करा रहा हूँ, आपको पढ़ा नहीं रहा हूँ, अगर आपको detail में वीडियो चीए, तो प्लीज बच्चे लोग मेरे प्लेश में जागा है, एकोनोमिक्स की, वहाँ पे आपको detail में वीडियो जरूर मिलेगा, ठीक है, all the buyers and seller are engaged in buying and selling a homogenous product, अरे, how is possible, दोनों buyer and seller homogenous goods में क्यों deal करेगे, homogenous का मतलब होता है, same goods, जरूरी दोड़ी कि market के अंदर same size, same shape, same color के goods मिलेगे आपको, समझ भा रहा है, ठी लोग ने starting में बोल दिया कि यह imaginary concept है, imaginary market है, actual market नहीं है, आगे पड़ेगे, moreover, both the buyer and seller possess the perfect knowledge of the market condition, यह थोड़ी जरूरी है, सब को, दोनों को, buyer and seller को perfect knowledge of market का, यह possible है, नहीं possible है, यह तो दिजातनों नतिक बड़, imaginary market, अगर मैं इसके features देखने जाओ, features of perfect competition, तो पहला हो जगा लाद नमबर हो seller and buyer, यहाँ पर यह चलो, यह मान के चलते है, लाद नमबर हो buyer and seller हो सकते market के अंदर, second, जही से आपना आगे बड़ेगे, आपको लगेगा, कि यह possible नहीं है, second, second ही क्या लिका है, homogenous product, homogenous product का मतलब होता है, same size, same design, same color, भाई, सभी product का, अपना अपना क्या है, shape है, अपने अपने product का क्या है, color है, size है, तो this is not actually possible, तो यह क्या हो जाएगा, एक feature हो जाएगा, जो actual में possible नहीं है, इसलिए इसको imaginary market count किया है, homogenous का मतलब होता है, same, heterogeneous का मतलब होता है, अलग-अलग, next, free entry and exit, of course, market है, competition से कोई भी आ जा सकता है, किदर भी market के अंदर, next है, single price, यह actual में possible नहीं है, कि कोई भी goods का, सभी goods का price एक ही तरह का हो, practically possible नहीं है, इसलिए इसको imaginary market count किया गया है, next, perfect knowledge of the market, possible नहीं है, कि buyer और सेलर को, दोनों को perfect knowledge of, कोई particular market का, और कोई particular product का, next, perfect mobility of factor of production, ज़रूरी नहीं कि factor of production, सबस्कित, for example, land और labor is one of the, example of the factor of production, तो ज़रूरी नहीं कि geographically land और labor, दोनों geographically साथ में चलेगे, it's not actually possible, that's why it's count as a imaginary market, next, absence of the transport cost, एरे भाई, कोई भी चीज़ अगर आपको कुछे delivery करनी है, अगर एक जगा से दूसरी जगा लेके जाना है, तो of course, उसका transport cost लगेगा, तो आप ऐसे कैसे बोल सकते हो, कि no transport cost, absence of transport इमेजनरी मार्के, yes, और no government intervention, भाई, भाई, गवर्मेंट इंडेवेशन इस वेरी हाई, आप कोई भी ऐसा product नहीं बेच सकते है, मतलब अगर आपको कोई mark, छोटा सा stall भी open करना है, तो now you want to take a permission from the government, समझ मारा है कि नहीं, तो आप इसे ही stall open नहीं कर सकते हो, मैं बड़े ल अगर बड़ेगा, आगे बड़ेगा, price determination under the perfect competition, कैसे price कैसे determine होगा सर perfect competition के अंदर, exam में बहुत बार आया हुआ question से, वो लोग direct पूस्त है, in term of equilibrium price, in term of पूस्त है, please explain, please explain perfect competition and please explain the equilibrium price, equilibrium price is nothing but वो price, जहां जे सुन में क्या बोलों बच्चे लोग, equilibrium price मतलब वो price, जहां पे आपका price, आपकी demand, आपकी quantity supply, once I can repeat my statement, equilibrium price मतलब वो price जहां पे price, quantity, demand and quantity supply क्या होगी, match करेगी, indirectly बोलने जाओ, वो price पे जहां पे मेरी quantity demand and quantity supply मेंच हो जाएगी, वो price को मैं कौन सा price बोलूगा, equilibrium price बोलूगा, तो नथिंग बड यहां पे दे कोई आपकी लिखा हैं, का गाया पन, यहां पे ला। The interaction of the demand and supply determine the price of the commodity in a perfect competition, this is known as the equilibrium price. Marshall किसने इंट्रोडूश किया यह वाला concept, Marshall ने इंट्रोडूश किया हैं, अमेश आप पूरा microeconomics देखने जाओगा तो पूरा Marshall ने एक्प्रेन किया है, Marshall has compared the process of the price determination to cutting the cloth with the pair of scissors, just as both the blade of the scissors are required to cut the cloth, both the force of demand and supply are essential to determine the equilibrium price in the market. Marshall ने बहुत simple सा example दिया कि कोई scissor को, और कोई cloth को cut करना है, तो scissor चीज़र के दोनों पार्ट को साथ में आएगे, तब भी क्या होगी, scissor आगे चलेगी, और cloth cutting होगा, same like अगर price determine करना है, मुझे perfect competition के अंदर, तो मुझे दोनों चीज़र करनी पड़ेगी, nothing but equilibrium के price के लिए quantity demand and quantity supply. यहाँ पर देखो, प्राइस दिया है, एपल का 100, 200, 300, 400, 500, चहाँ पर आपको खुदको मौलूम में basic fundamental को clear है, price जादा, तो quantity demand कम, जैसे यहाँ प्राइस बढ़ेगा, सो रुप्यादा, पाज़ा, दोसो, चार अजाद, तीनसो, तीनसो, तीनसा, चारसो, दोजार, पानसो, एक अजादा, जैसे यहाँ प्राइस बढ़ी, quantity demand क्या हो गई, कम होते गई, अभी उसका, यह हो गया comparison, quantity price और demand का, अगर मुझे relation निकालना है, price और supply का, तो वहाँ पर relation clear है, direct relation है, price जादा, तो demand, quantity supply भी जादा, सो, हजार, दोसो, दोसा, तीनसो, तीनसो, तीनसा, तीनसा, चासो, तानसा, पानसो, पाच जादा, पर यहाँ पर आप नोट कर रहे हो, यहाँ पर आपको नोट करना चीए, कि equilibrium price कौन सी होगी, यहाँ पर 300 होगी, क्योंकि जहाँ पर आपका quantity demand and quantity supply is equal to हो जाएगा, वो price को म कौन सा price बोलूगा, equilibrium price बोलूगा, समझ में आ रहा है, तो chart यहाँ पर draw किया है, examiner यह predict करता है, कि जब भी equilibrium पर मैं question पूछू, तो यह diagram में क्या करूँ, draw करके आओ exam के लिए, तो I hope तुम लोग को clear है picture, ठीक है, चाहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर price लिखी है, 100, 200, 300, 400 य एक्स पे, एक्स एक्स पे quantity demand आ जाए, कि हजार, दोजार, तीने जार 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 पांच जा, यहाँ पर दिख लोग डाउनवर्ड, सप्लाइक आओ, अपवर्ड, और यह वादा 300 पॉइंट है, 300, इस अधिक बड आपका equilibrium price हो जाएगा, समझ में रहा है ना, बिडू, कु competition के बारे में, इभी imperfect competition में 3 चीज़े दी है, पहला है monopoly, second है oligopoly, और third जो है monopoly stick, तीनों के features one by one discuss करेंगे, one second यह review session से, अगर detail videos देखना है तो आप मेरे चैनल पे देख सकते हो, कोई problem नहीं है, free of course, enjoy करो, देखो, imperfect competition, पहला आजाएगा, imperfect competition is a type of market showing the some but not all the features of competitive market, following a sum of the type of imperfect competition, monopoly, अभी monopoly का मतलब क्या हो, तो पहले तो दो टुकडों में divide करो, monopoly का मतलब हो, monopoly का मतलब होता है seller, ठीक है, मतलब दोनों का अगर combine में पढ़ो तो अभी क्या होगा, monopoly का single seller, तो यहाँ पे single seller है monopoly के अपन बोलते है general term में कि भाई तूने monopoly create करके रखाएगा, मतलब खुद का ही सब charge करना है का, मतलब तूही सू बोलेगा वो थोड़ी चलेगा, तू बोलेगा कि भाई यह product का पाऊ 100 रुपया, अगर सबसके market में ऐसा create होता है, तो government इनिशेट जरूर लेती है, because nowadays it's a open market, आप open market में competition create नहीं कर सकते हैं, उसके उपर पुरा law बना दिया है government में, यहाँ चलो, monopoly का मतलब meaning तो clear है, यहाँ पे आजाएगे उसके features, single seller, no close substitute, इसलिए तो monopoly है, अगरे close substitute होता, तो monopoly create ही नहीं होती, समझ में आ रहा है कि नहीं, ठीक है, next, various to entry, of course monopoly है, इसमें तो दूसरों को आए घुसने नहीं दे रहा है market में, तो यह चलेगा, 9, complete control over the market supply, of course monopoly है, तो फूरा control किसका होगा, वो बंदे का होगा, मतिंगबर वो जो price charge करेगा, वो ही सब चलेगा, मतलब it's the price maker, इसको क्या बोलेगे, next आपका feature चलेगा, price maker, मतलब फफोस के for example मैं कोई books बेच रहा हूँ, और वो books, किदर कोई बना ही नहीं रहा है, दूर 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 कमसका competitor नहीं है, मैं वो ही books या तो 500 रुपे भी charge कर सकता हूँ, 400 भी करूँ, मेरा मान हो तो 1000 भी करूँ, और मेरा कोई relative वे उसको free में भी दूँ, मतलब मैंने semi books को, semi books को एक को 400 में दिया, एक को 500 में दिया, एक को free में दिया, तो यह possible तभी होगा, जब भी monopoly रहेगी, तभी otherwise possible नहीं होग तो यह होजाएगा price discrimination, पर price अपनी मर्जी से स्यास करेगा, किस से ज़्यादा करेगा, किस से कम करेगा, किस से premium दे देगा, यह, और लास्ट दिया है, no distinction between firm and industry, as per the, अगर monopoly को में कोई define करना है, तो मेरे हिसाब से firm, मतलब छोटा छोटा, शोटा, शोब बोल सकते हो, छोटा monopoly is the sole seller and producer of the product, यहाँ पर बचलो, confused मत हो जाना, कि monopoly पर, monopoly stick पर, दोनों बहुत different है, बहुत different है, concept wise भी और answer wise भी, तो exam में जान से देखना, कि मुझे किस के features पूचे है, monopoly के पूचे है, कि monopoly stick के पूचे है, yes, चलो, आगे आजाते है, type of monopoly के वगण में बात करू, private monopoly मतलब खु example दिया, Tata Group, इसना दिक पर खुद का ही है सब, ठीक है, next आजाएगा आपका public monopoly, इसना दिक पर government, जिसके पास पूरा control किसके पास है, government का पास, one of the example, आपके आट के सामने ही है, railway, पूरा control किसके पास है, railway के पास, railway के option में कोई competitor है, नहीं है, yeah, legal monopoly, वो monopoly मतलब खुद का ही, सब trademark and all है, कुछ की कुछ brand value है, इसना दिक पर अमूल की बात करू, Kuma, Nike, next, natural monopoly हो ऐसा monopoly है कि जो सबसे ज़्यादा, depend कर रहे है, nature condition पे, बट सबसे ज़्यादा वो ही state में या तो वो ही country में सबसे ज़्यादा होगा, जैसे कि for example, एक एक example तो यहाँ पर भी दिया, I think, so wheat का, जैसे कि पंजाब में सबसे ज़्यादा wheat होते है, you know very well, तो वो हो जाए कि monopoly, किसके लिए wheat के लिए, पंजाब state, next हो जाएगा, simple monopoly, मतलब वो monopoly, जहाँ पे, सब charges क्या होगे, सब equal होगे, देखो, simple monopoly, seller and firm charge the uniform price for its product to all the buyers, next, discriminating monopoly, मतलब यहाँ पे, अपनी मर्जी से price देना, in short discrimination जैसे कि डॉक्टर, डॉक्टर उदेखते है बंदा, कि बाई गाडी से उतरा है, कि cycle से उतरा है, कि bike से उतरा है, समझ मेहाँ में क्या बोलना जाता हूँ, जो competition create नहीं करना चाता, अपने सब seller को बोलते है, एक साथ मिलके बोलते है, कि चलो बाई, अपनी साथ मिलके बोलत समाता है, इस नदिमाद voluntary monopoly, तो इस जादा नदिमाद types of monopoly हो गया, आगे बढ़े कि बच्चो लोग, आई, ओप तुम लोग को समझ में आ रहा है, अगर नहीं आ रहा है, तो बिन्दास comment section में क्या कर दीजे, comment डाल दीजे कि सर मुझी ये समझ में नहीं आ रहा है, बाद में it's my responsibility कि आपको समझाना है, आगे बढ़ेगे, oligopoly, oligopoly, अभी इसको भी bifurcate करना है, दो word में, तो only का मतलब होता है few, poly का मतलब तो महलूम है seller, yes, तो oligopoly मतलब अक्री बाद few seller, अब इसके features देखेगे, few forms and few sellers, interdependent, of course, suppose कि गीन के market के अंदर 10 seller है, तो सभी एक दूसरे भ price बड़ा दिया या तो कम कर दिया, तो बाकी seller भी क्या करेगे, उसकी follow करेगे, कि उससे price कम कर दिया, आपनों भी कम करना पड़ेगा, वरना उस buyer किसके पस ले जाएगे, उसके पस ले जाएगे, समझ में आ रहा है, video में का बोला हो, तो interdependence है, advertisement is very major factor, मतलब इसमें बहुत करता कि आप advertisement कैसे दे रहे हो customer को, कैसे attract कर रहे हो, और कैसे aggressive advertisement कर रहे हो, क्या आप पे trust करके, buyers क्या हो attract हो, आपके advertisement को देखके, और आप से क्या करे, goods buy करे, advertisement क्योंकि few sellers, आपको खुदकवाल 10 seller है, competition 10 में ही है, तो आपको कितना हो सके market को क्या करना है, खिचना है, buyers को खिचना होगा, तो advertisement is major role, entry barriers, of course few seller ही है, तो नए को तो आने नहीं नहीं देगे, यहां पे market के अंदर, lack of uniformity, मतलब certain time में होता है कि uniformity मतलब similarity, possible नहीं होती है, among the firm in term of their size, यहां पर अगर बात करो size की, जरूर नहीं कि सब जितने भी 10 seller है, सब big seller ही हो, कोई छोटा भी हो सकते है, कोई medium size भी हो सकते है, last size भी हो सकते है, और uncertainty, there is a considerable element of uncertainty in this type of market due to the different behavior pattern, rival may joint hands and corporate or may try to fight each other, मतलब ऐसा लग रहा है कि 5-10 जन थे, उसमें 7 जन ने आत मिला लिया और बाकी 3 अपने-अपनी individual game खेल रहे है, ठीक है, ते हो जाएगा oligopoly, और last हो जाएगा monopolistic competition, यहां पर जान साजूना, monopolistic competition, यह कैसा आप बोलो, market बोल सकते हो, competition बोल सकते हो, चो मुझे थोड़ा real लगता है, कैसे लगता है, रियल लगता है, जो मीनिंग देखते है, इसक सब चीजे मालूम है मिलको, in these market, there are some features of the perfect competition, and some features of the monopolistic acting together, professor E.H. Chamberlain, coined this concept in his book, Theory of Monopolistic Competition, which was published in 1933, exam के लिए ध्यान अच्ना, objective में, many बार पुच्छा गया है, कि यह concept किसने इंट्रोडूस किया, किस कोंसी बूप में, Chamberlain भाई ने किया था, उसकी बूप, Theory of Monopolistic Competitions के अंदर, According to Chamberlain, Monopolistic Competition refers to the competition among a large number of seller producing close, but not perfect substitute, यहापे बूलाज number of seller है, but substitute भी गूरूस बना रहे, but not exactly perfect, यहापे देखते है, one by one, पहला तो है, fairly large number of buyer, fairly large number of seller, product differentiate, यहापे product का homogeneity है ही नी, सब अपने अपनी मर्जी से, सब का product, जो भी product बनाएगे, वो क्या होगा, different होगा, जो actual में possible है, आपने देखते हैं, market में same goods मिलते हैं, नाई, सब अपने अपने हिसाफ से, size के, हिसाफ से, chef के हिसाफ से, सब अलग-अलग goods है, next होजाएगा, free entry and exit, यहापे आप कोई भी आ सकते है, कोई भी जा सकते है, no restriction, selling cost, of course, यहापे clearly बोला है, जैसे के perfect competition बोला है, no transport cost, अरे भाई, transport cost भी लगेगा, selling cost भी लगेगा, तो यह को realistic assumption है, सब एक्चुल में possible है, इसलिए इसको real market भी बोला गया है, किसको, आपको close substitute भी मिलेगा, नाधिक मैं tea and coffee की बाद कर रहा है, यहापे, ठीक है, और concept of group, under the monopoly competition chamber lean, introduced the concept of group in place of industry, industry means the number of firm producing the identical product, मतलाब, बहुँ सारे industry रहे के, वो identical goods बेचते रहे के, बड़ ग्रूप्स के अंदर, एकी industry, एक डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के अगरे, goods बेचे क जैसे कहीते कोई आप लिक है, a group means the number of firm, बहुत सारी firm producing the differential products, which are closely related, for example, group firm are producing medicine, आपन देखते हैं, डाइबिटीस की मेडिसीन की बात करो, तो बहुत सारी industry है, मतला बहुत सारी firm बोल सकते हूँ, बहुत सारी company बोल सकते हूँ, बहुत सारी company बोल सकते हूँ, simple line में, भले उसक आपन बहुत सारी लेने जाते हैं, तो बोलते हैं, यह गोली नहीं है, बट वो दूसरी company की गोली अविलेबल है, बट वो डाइबिटीस की है, समझ में आ रहा है, तो यह हो जाएगा, आपके features of the monopoly stick, I hope तुम लोग को समझ में आया, अगर आपको अगर कुछ भी doubt हो, कि सर म मुझी यह समझ में नहीं आया, यह concept समझ में नहीं आया, तो प्लीज बच्चे लोग आप comment में जरूर लिखे, आपकी comments को मैं कभी भी ignore नहीं करता, तो मिलते है जल्ली और अब भी जाते है एक request है, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं के तो प्लीज बच्चे लोग चैनल मिलेगा, आपको free of course मिलेगा और बहुत important videos मिलेगा, तो सबको benefit होना चीए, मेरा main motto यही है, जब भी मेरा channel को चालू किया था, तब से मेरा main motto यही रहा है कि सबको benefit मिलना चीए, free education का, तो मिलते है till time, प्लीज चैनले के लिए update रहिए, thank you so much.